मद्द प्रदेश में निमाल की धर्ती में सामाजिक परिवर्तन और परियवन संरक्षन के लिए मद्द प्रदेश सासन की पूरो मंत्री स्रीमती अर्चना चिटनीस पिछले एक दसक से लगातार काम कर रही हैं। हर वर्ष चैत्र सुक्ल प्रतिपता से राम नौमी तक स्रीमती अर्चना चिटनीस धामन गाओं के बागेश्वरी धाम मंदिर में निवास करती हैं। अनकी गोसाला है और उन्होंने सामजिक परिवर्तन का केंद्र इस धामन गाओं के बागेश्वरी मंदिर को बनाया है। हर वर्ष की भांती इस वर्ष भी क्रशि विज्ञान केंद्र बुरहानपूर के नित्रतों में यहां बागेश्वरी धाम में प्राकरती खेती का प्रसिक्षन और सिविर 27 और 28 मार्च 2023 को आयोजित किया गया। इस प्रसिक्षन में निमाड छेतर के प्रमुक किसान उपस्थित थे। टी-सी-बी-टी प्राकरती खेती करने वाले 15 किसान भी इस प्रसिक्षन सिविर में उपस्थित थे। इन किसानों ने अपनी प्राक्रतिक खेती की सकसे स्टोरी सभी किसानों के सामने रखी मैंने भी यहां दो दिन का व्यापक प्रसिक्षन दिया है स्रीमती अर्चना चिटनीज दिदी को TCBT प्राक्रतिक खेती का पूरे भारत भर में व्यापक विस्तार और विराट स्वरूप देखकर बहुत ही उनको आनन्द आया उन्होंने मंच सही घुशना की कि अब मैं अपनी पूरी खेती भी TCBT प्राक्रतिक खेती के माध्यम से करूँगी स्वयम खेती को देखूंगी मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने हमारे इस मोहिम में सामिल होने का हमें अभिवचन दिया इस प्रसिक्षन के कारण बुरहानपुर भी अब TCBT प्राक्रतिक खेती का एक सक्तिशाली केंद्र बनेगा बुलिये भारात माता की प्राक्रतिक खेती सुखी किसाल जैनिक जीवन सब्का खल्याद भारत माता की पानी करेंगे खर्च कम पर कमाएंगे भरपूर प्राक्रतिक खेती के लिए बुरहानपुर का मॉडल का अपसे होगा कि जिस प्राक्रतिक खेती की बात मैं करने आपके बीच में आया हूँ मेरा बेना वो लगा हुआ आप देखिए प्राक्रतिक खेती पंच महभूद ग्यान आधारित है क्या दारित है जोर से बोलिए इस प्राक्रतिकों पंच महभूदों ने बनाया है पंच महभूदों ने बनाया है और यह चुकि बनाने वाली इनको खेती में अमेने काम से लगाया है किसको काम से लगाया है किसको काम से लगाया है पंच महभूद को मेरा खेती का नारा है बोना और घर जाके सोना है काम यह पंच महभूद करेंगी और ऐसे जो है अथा समुद्र है सब्जीयों का मेरी योट्व चैनल पर जाएए देखिए तो सही कि मिर्च कैसे लग गई है कंदू कैसे आ रहा है सब के नाम लगवर हैं इस कैलेंडर में प्राक्रति खेती रासाइनी खेती से भी दो गुना और दस गुना तक ज्यादा अच्छा है कोई बीमारी नहीं है मेरे तमसे गिरेंटी है आपकी प्राक्रति खेती में बीमारी आएगी ही नहीं खर्पतवार आता ही नहीं है उखाणड़ी की बाती था कब अब आप पताओ क्या ऐसी फसल जिसमें भीमारी ना आए और खर्पतवार ना आए कितनी बड़ी सुईदा है खेती में बहुत बड़ी पीमारी बढ़ी है की घटी है लाकत बढ़ी है की घटी है यह जो रासाइटी खेती इसको सुधारने के लिए मुझे छे महीने नीचे आप कितने मेने छे महीने में मेरे किसान क्या 1.8 परसेंट कारबन आ गया कितना परसें अभी आप सब के खेतों में 0.3 के आसपास होगा कारबन जादा 0.4 इससे जादा किसका हत उड़ा गरा मेरा 0.4 यह जाता है कोई ने कार्बन सुना के कभी कोई ने कार्बन सब करा ना किसमें को अच्छा कराएगा और कैसे कराएगा वे तो अभी कार्बन के जान किसके ने कराई है कितना है उसमें 1.5 के आसपास है बहुत बढ़ी है लेकिन जो पास का जो खेत है उसमें पॉइंट 5 के आसपास में कारवन का रिश्वार है जहां केले की खेती नहीं करते हैं पूरे अभी मैं हिंदोस्तान की इंवर्शिट्यों का डाटा निकालाओं देजी पॉइंट 3 के आसपास है पूरे हिंदोस्तान के विश्वें द्यालाओं का भी कारवन का तो ऐसा है कारवन भी देढ़ से 2% जजदिन कारवन आगया आपने गंगा नहां लिया खेती की समस्या 99% खतम हो गई हमारा पुरा सरीर कारवन से बना है वोधा भी कारवन से बना है तो बीमारी नहीं आना खर्बतवार नहीं ठीक है कारवन 1.8% अच्छे महिने में पहुंच जाएगा और खेती में भूमी की तयारी की कैसी पंदति आपको बताने वाला हूं य करतों तयारी आपको जिंदगी में आप अई बांरिकेती के तयारी कितने वार करने जिंद्धी में आपकी बगोर नहीं है लात यृफ्ल कारना जलो चीक है तो मैं शुरू करता हूं बंदू खेती में क्या है खेती में आप जिसको बोल रहे हो ला जुताई करना अब पसल ओँव रही है ये जो भौती काम है न ये जो खेती में जो भी दिखाई दे रही कि और 4 प्रतिस फाग है कितने प्रतिसद भाग है जो दिखाई दे रही खेटी में चार प्रतिसद 96 प्रतिसद भाग दिखाई नहीं दे रही है और जो खेटी में दिखाई नहीं दे रही है उसके जो दिखाई नहीं दे रही है उस पे काम कर सकते हूँ क्या कर सकते हो दिखाईगी निदे तो काम कैसे करोगे एक ग्राम मिंटी में दो खरोण से दो अराब तक जीवानू रहते हैं दो गुणा दस घाते नव दस ज्यारा बारा मतलब दो के आगे नव सुनने लगाओ इतने जीवानू रहते हैं कितने ग्राम मिंटी में कितने ग्राम मिंटी में एक ग्राम मिंटी में सोचो दो करोड जीवानू दो करोड जो है इदर जो है आठ साथ आठ जिलों की जनसंख्या होगी उतनी जनसंख्या कितनी मिंटी में है बनाना फूल को बनाना पत्ते को बनाने का काम पंच महाबूत करते हैं, ये बनाते हैं और ये जीवन देते हैं, जीवाने, कौन बनाते हैं म्रकरती को, जोर से बोलो, अब ये पंच महाबूत को बोलना, बोलिए भूमी, गगन, वायू, अगनी, नीर, भूमी का भा, गगन का गा, वायू का भा, परकर्ति को बनाने का काम भगवान करते हैं पंच महाभूद करते पंच ततो करते चिक जल पावा गगन समीरा पंच ततो यह रचित सरीरा भगवान गसने भी दीता में का भूमी रापो नलो भायो खब मनों कुद्धिरे वचा कि भूमी गगन भायो अगनिवीर से तो अब य तव कि लिए कि निमींटी डूसित है रोगी है कमजौर है और आपंच साजिवन सकते सागी करना बड़ेगा उसके छे माइने कहीं ओर यह क् 늘Wasग्राइन तो फ़ल सर्के रोसे इंप करो कि इसे बाद बीमार्र ना हो यह प्रयास आपको करते रहना है तो यह पंच महाभूत तो एक बार कर लो उसके बाद जिन्दगी में आपको केला लगाओगे 10-12 साल 15 साल चलेगा मैंने 2009 में गन्ना लगा था आज भी चल रहा है उगना कब लगा था यूटूब में जाके देख लेना आज भी गन्ना चल रहा है आज भी 4550 पुंतल आराम से मिल रहा है बीना किसी रेक देखे थोड़ी रेक देखो जाए तो 600 कुंतल मिलेगा कि 2023 में यह गन्ना और केला एक जैसी प्रजाती है इदर फल नहीं आया इदर नीचे से पुटकिया हो इदर जो है बढ़ रहा है नीचे से भी पुटकिया इदर केला पकरा है जूसरे में फूल आना शुरो गया इसम कि जड़ सुस्त रखो बस केले और गन्ने की जिंदगी में दुबारा केला लगाने जुरुत नहीं है और पांच्वे साल का केला आप जो है चंदन जाठ हैं बढ़वानी के उनका जाके देखिए पांच्वे साल का केला भी 30-35 किलों का खाम आ रहा है पांच्वे साल का दूसरे तीसरे साल की बात ने कर रहा हूं मैं तो आपको जमीन को तैयार करना है मतलब वंच महाभूत जो खराब हो गये जो प्रकरती को बनाते हैं उनको सुधारना है मेरे बाद समझ में पीछे तक आई आई हो तो हांट उठाओ आ गई है समझना है बोलिए भारत माता की गउ माता की एक गाए घर पे लियाओ अब वो गाए की मां की मां में भी एयाई न लगाओ ये ध्यान रखना सुध्ध देशी हो सुध्ध यहने उसका गोबर हाथ में रखोगे आपकी ताकत नहीं घटनी चाहिए एक प्रक्रिया है गोबर जाच देगी बोजन के बाद मैं दिखाऊंगा आप गोबर और आसपास के खेतों भी मिट्टी ले आना मैं जाच करके बताऊंगा कि इस मिट्टी में भूमी कितना है गगन कितना है वायू कितना अगनी कितना नीर कितना है हमारे शरी में भूमी गगन वायू अगनी नीर का अनुपात होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और कैसे होना चाहिए जैसी धर्ती वैसे हम धर्ती में भूमी तत्तों एक परसेंट हमारी है एक परसेंट भूमी का पीच है 7.2 हमारे खून का पीच है 7.2 भूमी में आईरन है कि यूज़ियोटिश्य सभी से मोथिश्य में चीन हैपनी इस प्रद्ध्वी में आक्षिजन है जो है किस परशेंट हमारे सरी इस परशेंट ऑक्सीजन होना दर्थी पानी कितना है कितना है पानी कि 70 परसेंट हमारे सरी में कितना अजिए यह यद्यद पिंडे ततत प्रह्मांडे जैसा पिंड वैसा प्रह्मांड तो जैसा है आपका यह धर्ति गोला सेम उसके पुतले हो आप थोड़ा सभी धर्ति में आपके पंच महाबूत बीमार हुगे आप बीमार खेत कम भूमी ठीक कर लो अब ठीक कैसे करेंगे तीन चीजे होती है इस प्रकरती में जीवानू सबसे उपरी भाग है जीवन देते हैं जीवानू को जीवन देता है अनू जीवानू को जीवन को देता है जोर से बोलिए अनू अगर फासफोरस का जीवानू है तो उसको खाने के लिए फासफोरस चाहिए जिंग का जीवानू उसको खाने के लिए जिंग चाहिए पोटास का जीवानू उसको खाने के लिए पोटास चाहिए सलफर का जीवानू उसक पॉड़े आणु याने फास्पोरस पोटास जीक है डिया मेगनेसियन निकल जस्ता तापा सोना चाहिए ये है अनु जब यहाणू नियों तो जीवाणू जिंदा रहेगा क्या नहीं तो जीवान अगर खेट में पढ़ान है तो क्या चाहिए और अनू बनते हैं उर्जा से किसे बनते हैं एनर्जी से पर बोलो उर्जा जोर से बोलो चार बार बोलो कि इस जो उर्जा ने अनू और जीमानू अनू बनाया उसी उर्जा ने उसी दुरगा ने पूरी प्रकरती को बनाया है पूरे विश्व को सैल पूत्री ने ग्रह बनाए ब्रह्मचाणी ने आकास्ततों बनाया चंद्रघंटा ने इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेव समारा प्रोल बनाया इस जिसके स्पीड है दिनलाग किलमेटर पर सेकेंड चंद्रघंटा कूश्मांडा ने ब्रह्मान बनाया इसकंद्र माता ने जीवन दी जीवन की उतपत्री इसलिक उसी उरज़ह को हमने माता कहा तूर इसकेंडवकर और कात्या इननिनी इकोलोजी बनाया कौन किससे भोजल लेगा जीव कों से जिव Kis जीव से भोजल लेगऑ जीवारनों से पौदे जीवन लेंगे। ठीक है? पौदो साफ़तो पत्ते खाके साकारी फल खाके फढ़ारी। तो कादने का काम काते हैं नियूजी कौन किससे जीवन लेगा। कि आपने कभी खाड भूथा कितने लोग हैं जिसने खाड भूथा है और जो है साथ भी और जैने ने पूरे विश्व को खिस अब MR um आध्य葉 और तो कुछ ये सबूरुषाएं ने जो है प्रकर्थि को बनाई है सेल पुत्री बुर्य जोर से सेल पुत्री ब्रह्मचानी चंद्रगंटा उसमांडा इसकंद माता कात्याइनी काल रात्री जब यह बहुत अच्छी प्रकृति बनी तूर्जय ने सोची मैं भी यहां जाओ पैदा हूं और मैं भी इसमें से भोजन करना करूं जैसे पेर बह उन्हें का आप मैं खुल इस प्रकृति में जाके भोग करना शुक लेना चाहता हूं तो साथ और बीज रूप्पे इस प्रकृति में प्रकृत हुई और आज भी उर्जा बनी उसका नाम है महागवरी यह अर्थाद गाय जो आपके घर में रहती हैं तो आज़ी उर्जा क पुर्विश्व बन जाएका क्योंकि गाय बीज है और बीज से फिर बीड़ बनता है तो आज़ी उर्जा बीज है किसकी पीज कि पूर्जा की पीज और यह आज़ी उर्जा आपसे इसलिए बन्दी है क्योंकि प्रकरती में बनने का एक नियम है जीवो जीवस जीवनम बोलिए जीवो जीवस को जीवनम जीवी जीव को जीवन देता है यह प्रकरती का नियम है तो गाए आपके खर में आपको europe जीवनम देना पड़ेगा आपको उसके गोजन देना पड़ेगा आपको जैसे लेक्तो बेसे स्टेरिया अनों को प्रोटीम देता है जो है जो है यी यूला मईसिटी मर करके पागे जीवन देते है कि जिसके ब्रवने से सोज़ होगाती है फासकोर अटिके अच्छोड़ता है और केच्छी अच्छार प्रतराके एक फुट में रहने वाले तीन फुट में पांच फुट में तीस फुट में रहने वाले तो जिंक मेंगनेज कॉपर लेके आएगा कि नि लेके आएगा तो पौधे वो जिंक मेगनेश को दिया, छेद किया मिट्टी में, जुताई किया, और कौन सी जुताई किया, कितने भुड़ की जुताई किया, कितनी भुड़ की जुताई किया, बारिस आएकी तो ठहरेगा क्या खेद में, अंदर चला जाएगा, और पानी अंदर जाएगा तो धर्ती के नीचे पानी भरेगा, धर्ती के अंदर जो लाबा है न वो ठंडा रहेगा, केचुआ पाना बंद हो गया इसके भूकम पा रहेगा, क्यों? क्योंकि अंदर पानी जा नहीं रहे है, तो भूकम पाएगा कि नहीं आएगा, जौला मुख्य फटेगा कि भी तो यह प्रकार्टी में एक जीव के क्राम करने से दूसरे जीव का स्थित्व खड़ा हो जाता है इसका नाम है जीवो जीवस से जीवनम इस रस्ती जो रचीता है उनके जो पुत्र है रिशी पारसर ने प्रकार्टी को देखा और पहला ही वाके दिया जन्तु नाम जीवनम क्रशी और उसके बाद रिशी पारसर कहते हैं क्रशिर धान्या क्रशिर में दिया जन्तु नाम जीवनम क्रशी इन जीवानों का जीवन पूरा कर दो क्रशी से धन धान्या और क्रशी से जीवन भर जाएगा रिशी पारासर जी ने ये नहीं कहा हल जो तो क्रशी है उन्होंने कहा इन जीवाणों का जीवन पूरा कर दो क्रशी यही है जन्तु नाम जीवनम क्रशी बोलो एक बार जन्तु नाम जीवनम क्रशी जोर से बोलो जन्तु नाम जीवनम क्रशी याद करो इन वाक्यों को लिख लो इन सदवाक्यों को यह सदवाक्य आपको आपकी हर जो है समस्या से उबार देगे जन्तूं का जीवन ही क्रशी है यह जो जीवाणू फास्परोस कोटा जिंग एक जीवाणू माई को राई जा वो तीस फूट नीजे जाके पानी लाके दे इसलिए भरी गर्मी में अभी अप्रेल मैं में बीना पानी के मलेργें मथे मत्त्यका हैं में घंग मेरे पिए हिसलियदों तिन में भालीट शुम्स में पत्त्यद में और घ्राई जाए को तो ये जीवाणू हमने खतम किये केमिकल खेती आधुली खेती के नाम पर खेती का पहला अपराद है जुताई पहला अपराद कुन सा है जुताई हमारे पुर्वजों किवल चीरा लगाने को पताया था वह भी एमर्जन्सी में आपको खाव हो गया तो डक्तर चीरा लगाता है कि पुरी जुताई कर देता है क्या करता है चीरा लगाता है तो आपको किवल चीरा लगाने का अधिकार था भी आपके पिछवाणे में वह क्या कुस्ता रूटावेटर क्या लगाते वह बोल बोल चलता है सब तहस्मेस किया तो आपको खेती अच्छा करना है यह जीवान एक बार इस्टेबिस कर दो फिर गो ना है और घर जाके क्या करना है हसल अपने आपाई तो वापस आता हूं यह जीवानों आपको कहां मिलेंगे यह जीवानों पैदा कैसे होंगे यह जीवानों खेत पे सापित करना हा की ना बताइए करना है की नहीं करना है तो यह जीवानों के पहले पनू ढलना और अनू के पहले उर्जा डालना खमकुंब कि कई चख़ सबाहने में और कि माइनिस में इस तो एक अभने से अधूर्जांट कि कई लिगने कि घजाने में से लिए अची जुआ से हां में अलिए नल देखे पर लिए हां हो기가सी किसी बन्ज़े बता है माइनस में आपके मिट्टी के उर्जा तो अभी आपको जो है मिट्टी में पहले उर्जा डालनी हैं फिर अणू डालना हैं फिर जीवानों डालना ये तीन काम आपको करना पड़ेगा मात्र तेरा सव रुपाए पहल जो एक हजार एकड़ बिट्टी में पूर्जा डाल दो गये तो एक हजार एकड़ भागे तेरा सव करो कितना रुपाए खर्च आयेका पर एक अ हसे चांप सब्सक्राइब और निव दो जाएगा जीवाणों डाला है । कि अब मैंने इतनी बड़ी समस्या बताया है इसलिए सालूर्शन धबरानानी जितने बड़ी समस्या है जब माता भगवती की क्रपा होती ना तो सालुसर ऐसे चुटकी में देती और उसके बदले कुछ लेती नहीं है हमारी माने हमें सिखाई कभी हमसे गुरुदक्षना ली क्या और माने चुटकी में सिखा दी की ने सिखा दी बोलना सिखा दे, चलना सिखा दे, दोडना सिखा दे, खाना खाना सिखा दे, सिखाई की नहीं सिखाई, पैसे नहीं गुरुदक्षना ली, नहीं नहीं, पुरुस जब सिखाता है, पुरुस अहंकारी होता है, पुरुस सिखाता है कि गुरुदक्षना लेता है, माता सिखात दरण में रापको माता भगवति हो जो नव उर्जा है उनको खेंगे स्थापित करना है और खर्च आए गई रूपिया थीस पैसा और अ तो यह तीनों चीज पूर्जा खेत में डालना जीवानों खेत में डालना अभी बताओं कि बोजन के बाद क्योंकि विशाय शुरू होगा तो रुखेगा नहीं कि बोजन के बाद करें कि अब जो है कुछ प्रयोग मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ सबसे पहला प्रकरती का अवस्त्य था करन क्योंकि एनर्जी नहीं है एनर्जी नहीं पंच महाभूतों को बनाए एनर्जी नहीं हाँ या ना अमेरी कासे सहमत है की नहीं है खाना काई नहीं खाते हैं टाकत के लिए प्यास पेड़ वर्मा प्यास मुझेना सेकेंडरी सिंटम्स है प्रकृती में सारों गोंई को यह ठीक द्याइक पूल लिए कोई पूर्जानी जैसे कलेक्टर खुद जाता है क्या और डाफि आपकी करने खुद जाता है क्या जो है और बर्यूट्वी ने उसके प्लेया के वीकित निए वेर्जा के निए थे सब्सक्राइब भूमी गगर भायू आगेनी मीर। ये पंच महाभूत प्रतर्ती पो बनाते ही। इनको चलाने वाली उर्जा… इसके उर्जा को सम्झना जरूरी है। सूरी भी उर्जा से जो है चमकरा, चंद्रमा भी उर्जा से सीपलता ते रही है। पाणी भी उर्जा के नहीं पहती है और जीवन देती है तो यह उर्जा को समझने के लिए एक जदा ऐसा धी यहां यह है जो मेरे ताकत को रोक रहे हाँ यह प्य हैं अहां है आप दो जाने ते नेकिन देशी मतलब यहां हो लाया आप आ अपने ही तुर हां अचिए बाकि बाटल प्रम तो यां बाटल से भी तो पर देभागा है जब चले चले एक लास भी दो तो अच्छा रहे हैं अजयो में इसका प्रियोग करा रहा हूं ताकत का और ताकत का प्रियोड को तुरह प्रियोग करनां देता है करा रहा हूं तो यह प्रियोग करा रहा हूं तो यह भी तुरंट आईगी जाएगी कि थोड़े दिर बाद आईगी जाएगी तुरंट देखो हम प्रियोग करती हैं खड़े हुए ठीक है हाँ और मैं यह हाथ को दबा रहा हूं क्योंकि ताकत का खेल चल रहा है ना ताकत की हाथ को दबा रहा हूं यह रोकेंगे मेरे हाथ उपर है तो मेरे ताकत ज्यादा लगेगी स्वभादिक है मेरे ताकत को मैं रोक आपको रोकना हमें ताकत को दबा रहा हूँ रोको यह देखो मैं दबाना शुरू कर रहा हूँ रोको यह 100% मेरे ताकत को आराम से रोके अब जो है यह इस्तीन जो है यह बॉटल का पानी उपर से पीजें पानी पीने से ताकत बढ़ती है कि घटती है अब यह प्लास्टिक अच्छी उर्जा से बना होगा जी बुरी उर्जा से बना होगा हां लिकेटीईउर जसे बना होगा की पोजेटीउर जसे बना उएख jsem सो फ़नी के फ्लास्टिक क्या होता है तो व्लास्टिक में रखा हुँआ पानी के ताकत का हम पता करेंगे मुठी बंद करो और वहीं दाकत को रोको मैं इनके हाथ को गटी है तो इनकी जो ताकत थी पानी पीने से घड़ गई क्योंकि पानी जिसमें रखा है कि इसमें रखा है अब इन ते ոित पानी लेक अब यहां को आप कराना जो पुलब्थ तो यह व्यक्राइब कि यह दिखाना चाहरे हूं कि आप जाने आया काने पुर्जा खेट में डाले हो तो इससे क्या होगा आप मिछे खड़ जाए करें अभी देखा आप यह परमची कि बंद करहो ताकत को रोको में ताकत को दबा रहा हूं रोको और यह अपली अपर आप इस्टील में पाली डालते प्यों यह इस्टील का ग्लास वैसे बताँ इस्टील की आवाज अच्छी रहती की बुरी रहती है आजिए जो वस्ति भूरी है तो फारे में थोड़ी अगर है जो है अगर मेरे पास तांबा होता तो मैं भी तांबे के गलास में पाजी पिला के हूँ है कहां भुला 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 जहां से लेते हो लेते हो ठीक है तो अभी क्या है मेरे पास सुनिये जरा मेरे पास समय कम है है वक्ता बहुत सारे ज़्हादा बात नहीं करोंगे इतना मानी है कि फलासरी खराब है उसमें रखी पानी खराब हो ग्यान सूराख है उसकी उसमें रखा पानी खराब हो गया और गूरा वोलते मत्बेर ँहां बाला गाट में आप क्या बोलते हो पता नहीं क्या बोलते हैं तो उसमें अच्छे पलेंगी कि खराब जियू पलेंगी अब जो है उस खराब जीव खेती में क्या क्या करता है एक नड करता आप लोगर करा ना चलो मैं अभी जो है इस पॉजिटिव करने कुई दो टेकनावाजी है जैसे वह नीगेटी होई वैसे पॉजिटिव होगी दो टेखनीक से एक है टेंप्रेरी और एक है पर्मानेंट दो टेखनीक है मेरे पर अभी इसको पॉजिटिव पर लेंगे इसमें कोई खर्चा नहीं हर्दा लगी न फिटकरी एक रूपया 30 पैसे कभी खर्चा नहीं आएगा पर यह जो बिना खर्चे वाला टेंप्रेरी क्या है टेंप्रेरी सांग तक प्रभावी रहेगा सांग को फिर यह लिगेटी हो जाएगा और दूसरी है परमनेंट उसमें एक रूपय 30 पैसे खर्चा है वा कौन सा इलाज बताओ परमनेंट की टेंप्रेरी बर्मनेंट बताओ तो परमनेंट बताने की अजय जी जना वो लेके अर जाता है टूस झाल करी है एलाचे जाता है यूसरी हुझ कर य eyelids में बता है प।छा परमनेंट внизtles में झाल बता है टेंफशना से Berea शुच टूसरी में टीन करे लुदते है किAAAA प्रेंट टीना टीनimana TRADबसाट है घुझ में झाला है नहे है जहे है ओड दा संब कि आ ज की आ बकुर्श कंदयों थे निरे हमगा वरा दो हुआ है इसकी विष्ट ऑनलाई कंदघ श्रह श्रह जोराते किम आपलेस्याः कि निstat की अपति काट अंसे विवादरिये हुआ Стपी तो विश्वास है कि आपका जो मार्ज दर्शन है इसका किसान साजियों को बहुत लाब होने वाजा है जन्यवाद जी, जन्यवाद जी दिया कल की मेरे प्रसिक्षन में कितने लोग आये थे खुराद उठा ये अधिकान सिंधिया थी क्योंकि कल जो भी से रखा भोली रखूँगा उसके आगे रखूँगा अच्छा नहीं आये थो कितने आदबता हो, जो कल नहीं आये थे आए थे खुराद आजर एक दो ती चार इदा फंद्रा वी से रिदा आट दस लोग है चलो तो कलकर थोड़ा से पास साथ प्रेट पर इमेंट करता हूं ठीक है अना एक बात और है यहां जो है है टी-सी वीटी प्राक्रति खेंती या जिता राचन बिल्दी प्राक्रति खेंती करने आले कितने किसान आत उठाई है थोड़ा खड़ा खड़ा आप इने जगा स्वीट से एक दो थी चार पाच छे साथ आट नौ दस ग्यारा माला तीरा चुद्धा पीछे एक किसान हो गया था कहा है सहराची बड़ा पेड़ा मेरे पर साहिदा राइए यह साथ महीने पहले मुझे केले की फोटो भेजे थे आप फोटो निकाल फोन से और इनकी फोटो में पत्तियां पूरी सफेद पड़ गई थी और आधी पत्तियों को तो किड़े ने खा लिया था ऐसे इसे केले को कोई रखता निए उखाड के फिक देता है इनका मेसेज आए अच्छे साथ में के पहले और अभी एक यह जो है आप देखिये पत्ता इतना खराब केल पत्ता जूम करके दिखाओ इसे केले को में रखता है खेट में ठीके और अब जो है इनका केला यह अभी जो है कल इन्हों ने फोटो मुझे भेजी ऐसा इनका खाम आया था यह बाईस से पच्छे से लोग का खाम उसके लिए से आया जिस केले को खाड़ा के फेक देना चाहिए आपका नाम और भूबाई नबादा करें से अब निवखेड़ी काउता है निवखेड़ी ता मुटता यह अनके बढ़ा जागा तो पाड़ दो मैने बूध काम किया उस पें जमाने और सारे नांटिना से तर्फ मुझे मिशा बढ़ा आपके देखा फोर्थ बढ़ा था इसके परत नहीं प्रत ने की रादा था दस तो उसमें उर्जा जाल और वो चलाओ मैंने सोच से थोड़ा सा उर्जा तर उस टाइम मेरे पास रक्षा नहीं थी तो मैंने अबनी उसर रक्षा को उस वज़ाई और उसका उर्जा जाल के पर और पन्रा दिन के बाद जब उसको प्रोत आई तो भी मेरे खुर्जी को बेढ़ा और पर को बला की नानो द्रूशिन होगा एर खुला की करो आज उसकी पुलिशन बहुत अच्छी है और मेरी कली पहली कटिंग उद्धन चान्पोई होई और उसमें अच्छा बाइस कर अब यार बाव 2521 ना में घड़ा बहुत अब अब बाव बता हूँगा आपका केला तीन सवर्वा किलो मेरे विदी से केला होगा और मेरे विदी से केला पकाओ देवी 5 ग्राम को बर से 15 दर्जन केला पकाने के विदी है तो याद दिला देना बाद में ठीक है बढ़िए एक दस्नूर की किसान आए उनका भी केला जबदस निकला उनकी वीडियो है किला उत्पादन की मूदी हम आपको दिखाते हैं हमारे विजय जी आईए विजय जी कहा हूँ आपी पड़ा पड़ा आओ अपना नाम पता उताइए और ये लगबद साथा साल से जो है 25 साल हो जब से प्रभावित किया मेरे लगबद से जादा किताब है मेरे वेबसाइट पे सबसे जादा उस किताब से प्रभावित हुआ है और उन से जुड़े हुई है तब से कर रहे हैं पिछले साल से जब से यह टीशी मीटी मतलब अपना निउट्रिशन मेनेजमेंट और जब इनका केले का पड़क्शन तो आया इनका जो है कंदू का भी पड़क्शन आया जब दस आख से बस तो प्रती एकड़ निकाल रहे हैं इंटर ब्राव में मतलब केले की तीच में कंदू और अरहार कर रहे हैं तो यह थोड़ा अपना नाम नमबर बताओ और संशीर में अप इसे बिला उटिसे अप्टोबर से कुछ टीचीपीटी से कर रहा हूं जैगवर असाया नाम जयां वस्मा असाया सबीजिसे दूर्टी के बादर दरसे कर रहा हूं बनाके डाले खुद बना रहे हैं पुछ ज़्यादा कर्चा नहीं है और कम से कम नाधत पे अच्छा पर मिंकल डाया आप देकर वो उल्गापित कि शान पूट अब आहा है और दे कर रहे है और जान्ती कि यह अधिकर क्यों किति रहते हैं क्या यह जारे को फोटी क्या गे दोगर तुम क्यला है और इसमें थोड़ा वह घलाने थे मेरे जानिक काभाई नहीं आश्काल सुमय को लुक्सान दोग है कोई मुछ काना है ये मकानमें वकाम का बताया है? मकानमा बताया है 2020 में और ये प्लापन सन्तुष्ट न है? सन्तुष्ट न है करसे मुगतो । करना मुगतो भी एक एक एकर में फिल्द 45 उन्ठा था एक एकर चैने गूंठेका होता है तो कट्टू मुझे सो मिंटल आए दस्ता है, और अगे वह उसके उपर मेरी कट्टू लगाई है, और प्याज भी बहुत अच्छा है, मेरा फोटो भी आपको भी देखना है, तो खेलेगा भी फोटो मुदूर जी को देता है, इनका जो है वीडियो भी है, दस्तूर आपको किसा लोगा नियर्प्या है? हाँ, आज अब कर दो याँ, इंटे लू के जितार मेरे किले का बंच निकला है, तो का बंच है किले का, जाली बलाव भी अपको भी है, वीडियो तो नोगत्ना है, बापी मताय को है, जैननो तो रेशी नवर पंची जडेशी रेशी, आर तरहा है जबर जाएक देखिए पिछले साल देखा जबरदस पुडक्षन यह लाल पिटी पिली पिटी के लिए वह एक छोटी सी मसीन लगा पिसके डालते हैं एक पिर्दस पुडक्षन ले रहा है तो फोटो पोटो भीजें हैं लेट जो भी वीडियो में चला के आपको दिखाता हूं जबरदस्त जो है आज बढ़ रही है सांदार आखा रहा है अब पिस के साव कि मुझे पचिस साम्त प्यास करें देबिके यह पास है पुला साल भर प्याज रहता है ठीक है? ठीक है, दिखाईएगा चलो मैं तो बड़े व स्क्रीन पर दिखाता हूगा स्क्रीन में देख लेगे, ये इसकी प्याज है बीज का प्याज है, चलो दिखाता हूँ मैं अभी जो है, अभी जो मैं बाद दिखा दूगा, एक किसान और MRA उनका खर्बूज की खेती है अब खर्बूज उन्होंने लगाया चंदन जाड़ी उनका पांचवे साल का खेला भी है चंदन जी कहा हो, चला जाओ, पांचवे साल का खेला ले रहे हैं और इस सब खर्बूज लगाया, पूरा एरिया का उदर का खेत्र खर्बूज देखने आ रहा हूँ का और यह आपको बताएं तक इनकी वीडियो में जो है, चला तक अपना नाम पता दूगा मैं चंदन जाड़, पूले तेसी मनावार जिलाधार मध्यप्रदेश सब्सक्राइब कराता तो उट जाड़ जलाने से हमाना खर्बूज की ग्रोथ बहुत अच्छी हुए, फिर इंब्रक्राप में केलाव भी है, वीडियो भी कूरुज के पास है, और अगया साथ हमने पूरान आसाइनिक से उस खेत्वे कराता तो महां तर चौंगती स्टन प हो गई है और इंब्रक्राप में और साथ बास पांच भी तीप फोदे लगाये तो बीस संग्या मतला अगया साथ हमने आधी कर दी और फिर भी खेत में पेर रखने की जागे, मतलब जाद ओ नी थी, गुरुजी भी खेत में गए तो पेर नी रख पाए, गुरुजी इता करना खर्बू जागा और फिस्तालिस तन हमने हर्वेस्टिंग कर दया, तस तन माल हमारा खराब हो गया मुर्शन के कारे, गुरुजी, हाँ, और केला भी पिसा देखेत की जीए, इंट्रक्राप में केला भी, साथ बास पांच पे डबल प्री थे, की भेंटन के लिए हमने जोड़न सड्रस बनाता और छाद्रवय वसायन बनाया था, जोड़न दिन वाना बनता है, आप बता ही बड़ी रखेते हैं की इंट्रक्राप में है ये, और गिल्दा में बहुत बढ़िया चल रहा है, प्राक्राथी खेती है, पुडी, मैं 3-4 दासे मिट्टी इस्क्रे भ जोड़ना हूं के तो मैं कोई chemical spray नी करता हूं, मैं मत्यप्रदेश से हूं, मनावर देशे से, हाँ, आपकी रिदरा दीदी के शेटर से हुआ, और मेरा चौंती बार के कहला है, बताब बाला फनी तक मैंने रखा है, अथरा फनी है, ये, केप कंपनी में अथरा फनी कभी न केला है, साथ से हाट आती हूं, केला तो 1984 से करना है, फिर भीच में छोड़ दिया था, फिर अभी में कोईट के पहले साल से चालो करा, अथरा से, नहीं, दो साल तक करा था, अभी तक तो एक साल होगे, चिम्टी खाज भी नहीं बताया है, क्या मैं फसल उट्टी चलाता चलाता हूं, जिमानों वर अडुजशे लाता हूं, जिमानों अदुज़ चलाता हूं, और फसल गुट्टी का खर्च में माझ वर एक एक एकड का 45're 500 रुपे आता है, खर्चो फसल गुट्टी बनाने, उसते यादा हुसको खर्च भी नहीं, नहीं बाईदू, खत-पत् खंप और गिए थिर लेवाई कर जताई ऱीननी और तवाईत को शाल का मिया गोड़ाई सब पर लिए बहुत दूर नहीं है तो ऐसे जो है आपका नंबर बताओ पिस्ताजिस करने निकला है यह थे वीडिया है टारेटर अलो 9584368778 9584368778 और इनका पुरा खर्बूल देखे कहीं कोई भीमारी है प्या कोई प्लान्ट ऐसा जो डेपेज हुआ हो और फर्स्त साल है खर्बूज कहीं तो है पहला साल शुरू हुआ है और सेकेंड कर आप भी खर्बूज की आएगी तर्बूज में भी एक तोडाई की बाद दूसरी तोडाई आता है जबकि ऐसा रहा नहीं कि और प्राक्रती खेदी में सब्णों है तोड़ाई मतलब अभी तोड़ी यो जो है तीसदी बाद फिर तोड़ेंगे इसा नियुक्त को और थे जिन नहीं होता है वीडियो भी है एक बढ़ दिखाता हो मैं इसको कौन दरा है इसको लेक्ता हूं हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है ये तो मैं को मैं जा है कि अब है तो कि अ! और पिंच मैं अजश अज़ को कि ए गग श्योड है कंऊ है ृज कि अव्यो आप जा है ये! खम इंचों इंचा है ये जज़ है घज जगते है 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 यह इनका जो है यह 14 साल का केला है यह 14 साल के केली के बल्ट में थिखे हैं आओ यह करपानी सिगेंट हो का कि कोई बीमारी नी इजे लोग पर देगा है यह रेटी केफ कमपनी का रहे है कि शुबंचे बेगा और यह केले में 28 है और की भनियों में 28 केले है स opposing मेरोग उरोग के किंड़े मेरोग और 10 वाली मेरोग उफ में 24 चैले हैं दिते क生 कुआ गर के रहे हैं किन कहिवाय कर गोड़ा हो मैं जोला स्विंे आफधे आपिस चालू कर रहा था में पर दरते दरते और फिर कोईद में आगे नी में आको प्राक्रतिक में अगे फिर दुसरा कर्दे बढ़ते आप इधा आगा है प्राक्राटिक खेती को तो इसको चाहर साथ तहीं करीजिए आपको पुर्यादा आपको तुस्त करें ना आपको चली एक मैं आप आपको चलाता हूं आप देखिये रेटेली जमीन पर कि जहां कुछ ले वहां का मैं आपको दिखा रहा हूं यह आप देखिए प्राक्राटि खेती का टमाटर पूरे देश्वर में ऐसा टमाटर और लेक्वागी इतना जवरदस्त आया है और यह जो है दो चार लिकड़ती सो उकड़ पर फैला हुआ इससे चार बाग है है लृष एक जरू और अभी जो है थाइसों किसान इस खेती को देखने ग्या थे इस खेटी को देखने गया थाइसको देखने वाग इसको है अभी जो है आपका जो है यह किसान केवल जो है और जय और अपने जो टीसे पीटी के बूखे जो फारकुलिया प्राकरती खेती के यह बना के चलाते हैं अभी जो है यह पूरी असी खेती कर रहे हैं और हम जो है जब इनकी खेत पुर्चे के बहुत ज़्यादा पारिस हो रहे ती यह जो है चंपन कंदू है सब्सक्राइब करतों जो है फलन सुरू होता है चंपन दिन में इनका सुरू हो गया था 27 दिन में और रासाइनी खेती में यह जला-जला 60 दिन तक खलता है अभी इस खेती में इनको 90-120 दिन तक खलता आती है आप देखिए पूड़ा एक्तम हरा आपके अच्छा आपाज बढ़ाई तरफ देखिए कहीं कोई क्या राट्रोजिन की कमी है फास्परस की कमी है कोटास की कमी किसके कमी है इस भाई ट्रुट्स दो इस पर दो जो आइए और यह उस्टी यूरोपियन मानक से सर्टिफाइड ले इनका पुरा जो है कई कम्पनिया इनके आती हैं और यह पुरा जो है यह खरीद के लिए जाती है अभी मैं मिर्ची की फसल दिखा देता हूं अपना विश्य रखता हूं ऐसे जो है डियर सो से ज्यादा फसले सकसे स्टोरी जो है आपको मेरे यूटूब चैनल तारा चंबेंजी की पाट साले पे जाईए और किसानों का स्टेटमेंट है किसान आप जाकि यह मात्र छंपल दिन की मिर्ची है और आप खलक देखिए और जमीन विल्कुल रेदेली जमीन आपके पास है कि अच्छी मिटी यह तो विल्कुल रेदेली मिटी में इतना जमर्दस दिन का प्रडक्शन आ रहा है इसमें किस की कमी किस की कमी कौन सी इभी मारी जड़की जो है आपके भिर्च में बहुत जाता हूं आता है कुपर राता रहा आता है की नहीं कोई रस мरी संकीट यहसम कजब निनकी विर्च पी फटसल अग्ये फटसल जो बाइब चलती है केवल जो है चार-पांच महीने आती ही इनकी फसल आठ महीने तक आईगी हाँ मलची इसलिए लगा है रेतेरी जमीने वहाँ पानी थेरता नहीं है हाँ हाँ जोताई केवल जो है अभी इनकी भूमी इप्रगरिया भी स्थाई बना रहा है यह अभी प्रगरिया में अब दिना जोताई की सुरू कर रहे हैं यह दूसरा साल है नहीं टोटल जो है इसमें प्राकरती खेती में जोताई और मलचीं सामिल है दिना जोताई में जाने के लिए भूम्डी उप्चार लगता है वह होगा अभी और दूसरी बाद इंगी के अब रहते लिए जटीन है वहाँ पारी खेरता नहीं वहाँ धिपसा ही करना पड़ेगा चली आगे पड़ते हैं कि अच्छी लगी कि लगी डरता है ऐसे डेढ़ सो फसले हैं आप ताराचन बेली की पाट साला में जाकी देखिए मैंने जो है वास्त्विक समस्य और वास्त्विक समाधान के लिए काम किया है कि मेरा ऐस्तों के आँग통 खाक उर से ख्याद द्लांग के लिए काम करता हूं और फिर करतीन के में ने जाता हो फहरें और दुक्रा करते और पहरें साल करोtime खेती कर लोगे तो दो साल अब खेती निकरूगे तो छे मीने में घूमिफ चात करके बिना जोताई इलिदाई उडाई की खेती पर आजाओगे जिस खेती में भैपर बीमारी है मिट्टी महुद्त है जिस खेती की मिट्टी का बीया चीज़िक हराब है कि आवाल सीधे बिना जो ताहिकी खेटी कर लोगे, सीधे कज़र होगेगा बहुत सारा, ठीके, तो अभी हमको जो है, मैं आपको प्रम से खेटी सिंखाना शुरू करता हूँ, तयार हैं आप लोग, चलिए, अभी हमक्ति आपने लोग, जटें ढूब सार एका। अभी हमक्ति वहें खेटी करें खेटी कर लोग, आप लोग, जड़ाज आपने अखेटी करता हैं, जबने दुटूरूरूरूर। आप बिल्कुल रहा पंटिनुस्री बढ़ाज़ते हैं बीच में आपको भूख लगे कि अपर उतार कि आपका जोड़ी आना है तो आपको भाज़न कुछ खाना हुआ है और अपने रहें कि भोजन अपर आखिर में रखेंगा और भोजन के बाद चले जाएंगी इसलिए एक ये कजोरी हम अभी खाले लए ताकि भूजन के चुटी पीच में अपर नहीं करेंगा भूजन करा अपर अपने मेरे में घुमें ओपर जाएं नीचे जाएं घर जाएं और अगर घर जाएंगे तो घर पानी को लेंगे वापसा जाने शुन को अगर खाल मेरे ड़िए तो याकिन का हैं कि अमस्ता बांशन दे लित क्रीच में अबी मराecएं लिए पुंकि आपकी किसानों को लेके आई हैं जो आपके प्रकाहत से खेती कर रहे हैं उससे थोड़ा यपीर मात में चुन है कुछ यकीन हुआ कि फिर्वाइब और आज मैंने इनको अपना खेर देखने में जाता खणवार उड़ पर उतारी मैं देखे मास अब जाता हुआ है जाता हुआ संधेखर कड़ा करता हुँ अभी जो है यहां हमारी टेकनिक टीसेटी प्राकरति खेती को अपनाने वाले किसादे नाना भाव जी एक बार नाजी मचपर आओ और नाना भाव को जो है मैं अभी बुरहान पुर्जिने के जिम्मेदाली देता हूँ और यह यहां पर टीसीवीटी होगा जाएगे वहां रवास कड़े का देख रहा है यह किल़् आपना फ्यूर्ल लगाज़ी अ कि पास लगबग 114 पिसान है जो तो इंको मैं अक्षाई आप अच्छा बाहर होगे तो चलिए अक्षाजी को मैं जिला से हो जाको जिला देख्ष निवुट करता हूं हमारे सम्मेड़का तो यह दोनों करेगे गाम अब मैं जो है अपना विश्य सुरू करता हूं मत्यूं देखिए मेरा खेती का नारा है किसान बीज बोए और घर जाके सोए असल खेती करेगी पंच महाभूत कोन काम करेगे पांच महाभूत है इस परकति में वो खेती बनाईगे और खेती को चलाएंगे जीवानों कोन चलाएंगे जीवानों चलाएंगे किसान जब काम करेगा गड़बड़े करेगा, वो कभी ठीक नहीं कर सकता, अपने आप में पौधे बढ़ रहे हैं कोई दिकती इक पौध है, दीवी ने यहां पौधे लगा तो यहां जो आज जैवी खेती भी करती में दीवी कुछ गड़बड़ हो जाता, आप में पौधे दीदी आप 6 बही ने भूमे उचान का कोर्स कराईए, उसके बाद सीधे आप क्या बिना जोताए, बिना निंदाए, बिना बुलाईए, बिना प्लास्टिक मल्चिम उसमें उपी नहीं रहेगा, डिप लेकिन रहेगा, डिप प्राकरती खेती पानी देना पड़ेगा, प् भारात आता की बात लिए बात नहीं करेंगे आपस में, आप उसे बात दीगाएं ये आर्शा करनी में बोलना बोड़ी पड़ता है, ठीक है, आप से बात दीगाएं ये आपना बार बारो ते करने दौन बोरो थें इस प्रकरति को जो है बनाया है पंच महां भोतों ने किनों ने बनाया है जोर से बोलो गगन का गा वायू का अगनी का नीर का ना क्या बन गया भगवान ने प्रकरती को बनाया है ठीक है और प्रतरपी को मुमेंट यहांसे वहां करने का काम जीवाणों करते हैं अब यह जो पंच माववूत इस खट्टे हो जाते तो यह कहलातें अणूं क्या कहलाते हैं इक जगाई खट्टे हो गया तो अणूं और इनको एक जगाई मैं से दूसरे जगा भेजने का काम कोन करते हैं जीवान कोन करते हैं एक ग्राम मिट्टी में दौकी आगेशवी सुन्ने लिखोगे इतने अणू हैं मेरी बात को ध्यान दो एक ग्राम मिट्टी में कितने अनू है दो के आगे कितने सुन्य लिखोगे ये महिनी के रवादुनिक विक्यां का प्रडेक्शन है दो के आगे 26 सुन्य लिखोगे इतने अनू है और एक ग्राम मिट्टी में दो के आगे बारा सुन्य लगाओगे इतने जीवानु तो बीस जो है आपका जो है पीस खरब दो खरब तक तो वैट्यानेकों ने देख लिया कि जीवानु की कॉलोनी अब सोचो दो खरब जन संक्या पूरे भारत की नहीं वो कितनी जन संक्या कितने ग्राम मिठी में हैं एग यही जिवाणों पौदे को जीवन देते हैं पौदे को नाइट्रोजन दे रहे हैं अब इन सब मेरे डेढ़ सो वीडियो डले मेरे यूट्योब चेनल में किसी में न पौदा हरा कच्छ है क्यों क्योंकि वो हवा में 80% नाइट्रोजन है नाइट्रोजन के बैक्टेरिया है वह हवा से खीच-खीच के रोज दे रहे हैं रोज खाना आपको खाना रोज चाहिए कि महीने में एक बार चाहिए यूरिया महीने में एक पर देते हो यह बैक्टेरिय रोज नाइट्रोजन देगे यह फास्प रसकॉटास तो रोज यह फास्पॉरसकॉटास मिटी में चींक-ाईरन मैगनीज नहीं है तो आपको बाहर से डालना पढ़ेगा उसके लिए मैं आपको बाजार ने बेज रहा हू क्यूंकि मिटी ने चींक की नहीं है, मैगनीज नहीं है, आग vigil coach क्यों कि जो पड़ा था? वुशसका बिछले 4-6 साल में पौधि ने खाया और जमीन के अंदर 30ग नीचे से से जिंक ने कलने वाला केचुव मुपर नहीं आता पहले केचुवा को क्या बहुते हैं हमरा अड़ासिया अब ये केचुवा नहीं है इसको बलते हैं इंडो जाएक केचुवा जो 30 फूट नीचे जाता था और वहां की मिट्टी को खाते हो ऊपर छोड़ता था जब 30 फुट के मिट्डी उपर आएगी तो जीन का उपर मैगनीज आएगा कि नहीं आएगा क्योंकि 30 फुट नीचे जाच करोगे तो है लिए तो अभी हमारे खेट में केच हुआ नहीं आ रहा है इसलिए जीन मैगनीज का उपर हमारे उपर आ ली रहा है हमारे उपर के चेंच में जहां जड़ रहती हैं मेरी बात क्लियर हो गई है हां यह अच्छे से समझनों नहीं तो प्राकरतिक खेती समझाई नहीं आएगा कहां प्राकरतिक खेती के नाम पर खेती किये किसी का रिजन्ट आया हो तो बताओ क्योंकि निउट्रिस्ट्रिशन मेनेजमें नी करोगे तो फेलो जाओगे अधेव को खाना चाहिए नाइट्रोजन फास्परोस पुटाज इन कारन मेगरीट चाहिए नहीं मिलेगा उपच घड़ जाएगा नाइट्रोजेन कंद आं अ फैनला मिलेगा खास्परोसनी कि जैसेडेका ठीन हो जाएग डेंड्री चो नी सिवाएगे का ही नेगा सलफरण ऊपर का खोल तो न्यूट्रिशन चाहिए आपकी उपर की मिट्टी में नहीं है खनिस्त तो नहीं है यह लाने का काम केचवा करता था जब तक आपको उपर से डालना पड़ेगा और डालने क्लिए मैं बाजार की भेज रहा हूँ पड़े सरल सरल फार्मूले बनाया हमें खेती में आपको जहांकी मिट्टी लाल है वहांकी एक ट्राली डाल दो जहां सफेद मिट्टी है जिप्सम जिसमें 50-50 % कैल्सी या मोटर वो डाल तो एक ट्राली एक तन डाल दो तो एक तन लाल मिट्टी, एक तन पीली मिट्टी, एक तन सभेग मिट्टी डाल दो लाल मिट्टी में आयरन होता है 28-20% आपका जो गेरू आता है नो बजावने, उसमें होता 10-12% गेरू मिलता है 10-12 रुपए, कैसे रुपए किलो मिलता है? ठोरार में नहीं द Antes कि और यह से आधाने की पेशा सब्सक्राव केलों किुछ नहीं सा siya लिए कारबन बढ़ाना तर्फ जोडाएगा क्योंकि उन्हें क्योंकि बॉतक्ति तलर दाभी करें कि इंसरा किट्वा तोimately में पकड़ने के लिए कार्बन बढ़ाना पड़ेगा फिर पहले तो कार्बन बढ़ाने का भी उपायद है आपको बताऊंगा अभी समझो हमारे खेथ में अनु होने चाहिए क्यों जींग का जीवानु जींग ही खाता है कौपर का जीवानु कौपर ही खाता है मैगनीच का यह अडू को जो है माता तत्व कहा है एक सो आठ आधार तत्व कहा है हमारे पुर्वजुने और यह जींग मैगनीच कौपर के मिट्टी में भी नहीं होता सूरी के प्रकास में भी होता है ए कि मैं तो थे आदि घर व तो बात की बात सूरी के प्रकास से कैसे निकालना पहले मिट्टी में जींग कारने क कुरती करनी है तो आपको क्या डालना पढ़ेगा खेती में नाल मिट्टी सफेध मिट्टी सफेद मिटः पानी को पकड़ने का काम करता हूँ उसका जो केलसियम और मैगनेसियम है वो पानी में कटोरा बना देता है जिसमें पानी फेहरता है तो पानी पकड़ने की छंता भी बढ़ जाएगी आपका नीर तत्तो सिटल वह जाएगा आपके धेट में इस्थापित हो जाएगा नीरततु और नीरततु इस्थापित होगा तो क्या होगा आपको सिचाई जादा देनी की जुरत पूरनी पड़ेगी तम ही तो सफेद मिट्टी डाले में देदी तो सफेद मिट्टी का कैसी और मैंगेसी और पानी पकड़ने की छंता बढ़ा देता लेकिल यह जो जिप्सम है सफेद बिटी वो जिप्सम यह जिप्सम सीमेंट की फैक्ट्रियों से निकला हुआ जिप्सम नहीं होना चाहिए जो आजकल विभाग बाढ़ते रहता है वो निगेटिव होता है किसी फैक्ट्री से निकला है पेओर आपको साफ सुतरा पच्पल जिप्सम यूज करना पड़ेगा मेरी टेक्टिम में जिन्दगी में एक बार क्योंकि दूसरे साल में वो तीस फुट वाला केच्व दिखने लगेगा आपके खेद में अभी कितने लोगों के खेद में सफेद केच्व आ गया हाथ उठाओ जरा सफेद केच्व एक दो ती चार किसानों का खेद में जिस दिन सफेद केच्व आ गया उस दिर बोना और सोना शुरोगा जब तक सफेद केच्व नहीं आया तब तक आपको न्यूट्रिशन मेनेजमेंट करना पड़ेगा और इसके लिए आपको बजार नी जाना आपको मिट्टी डालाना आप जो अच्षुद गहराई का जैसी ने फजर से चोद खोद के पूरी मिलटी खेद में भाटव आतको आपके जàyसीन में फैला दोगे जिशको बोलते है मिट्टी का छादान तो अनू होंगे के नी होंगे ऐसिए。 जो अधिक धिले का मुत्व किको उपर लाने का काम हमने ओं काम किससे कर लिया? किससे कर लिया? जैसी। बीस तो जैसी बीसे मिट्टी खो तो खेत में फैला बहुत से अनू चले गए नहीं डाब सकते लाल पीनी सपेट मिट्टी तो अब ये अनू चले गए अब जीवानों डालना है आपको ये जो ऐसा करोगे तो क्या फायता है बहुत से फायते हैं खोदने के कारण पहला तुब जो नाली बन गे अब खेट से महलो मिट्टी बहें должно कहां जाके रुचएगी नाली में तो हमारे खेट की मिट्टी hurts जो भी निकलता है आपके केला निकलता है पत्ते वत्ते सब काटो उसमें डाल दो और गोल डालते रहो एक देर साल में पूरा वो चाय पत्ती बन जाएगा अपने आप उस गड़े में डालो और आइसी नहीं डालना पत्ते डालो सूखने दो फिर पत्ते डालो दो तीन चरण में डालना और जब भी थोड़ा सूख जाय ताजा के उबर का घोल डालना आपका केले का जो कुछ भी पत्ती डंडे सब वहां पड़े पड़े इकम कोज हो जाएगा तो एक अगले सा उटा के खेट में डाल देता खेट का कारबन फिर से खेट में चला गया तीसरा फाइदा पानी बहे के जाएगा नाली में जाएगा तो आपके खेट में जो भी वर्सा होगी आपके खेट के नीचे जाएगा तो हमारे खेट का पानी हमारे खेट में हमारे तो ऐसे जो है यह इसके फाइदे है नाली बनाने की मेरे पास समझ में आगे यह करना है तो ऐसा करके आपने अनू डाल दिया अनू डालने का जो है दो मेरे पास बहुत अच्छे और खार मुले क्योंकि अनू बहुत ज़रूरी है अगर विट्टी को न्यूट्रिसन नी मिलेगा गोध नहीं आएगा आपका तोधा तो बढ़ जाएगा कारबन डालने सीफिस पर उसकी बंच नहीं आएगी 15-16 किलो आएगी मेरी जो है अपनी डेक्टिक से प्राक्रातिक खेती से 56 किलो का बंच आया है केले को और उनका तो 52 किलो बताएगे मैं आपको केले की दिखाऊंगा 21 पूट का केला इसी यूट्रिसन चाहिए जब तक यह केजुआ नहीं आता आपके खेत में जो 10-20 स्कुट से मिट्टी को खा कि उपर निकालने वाला तब तक आपको न्यूट्रिसन मेनेजमेंट को से करना पड़ेगा जी करें कि ओपर गड़े दुकान से लाके डाले की फैक्ट्री से डाले की मिट्टी लाके डाले दो मेरे फार्मुले एक कराम में बस मरसा है और एक है बस मरसा है कैसे बनाओगे लिख लो नहीं तो मोबाइल के रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और आप सब यह नाम आपके लिख में जाके प्रक्टिकल देखो जैस्वाति आइथे हैं तो यह इनके खेट में बताएं के नियूत्रिस्टिकर नेजमेंट का ठीक हैं तो फार्मुले है और एक है फसलत एक है और गो अर्धन खनीषगा यह बहुत जबर दस्त है जितनी लोग तो यह बना सकते हैं और नहीं तो बनाने किने में गोशालों को सिखानों का कि वह बनाने के तीन बहुत बैतरिन फाइदे हैं दो तो बहुत सरंता से आप बना सकते हो तो भस्मरसायन कैसे बनाना ठीक है सबसे पहले बाजार से जाना पड़ेगा नमक लेठी गर्ण नमक कि तो अपने होता भी संबदर नहीं होता है तो संबदर के किनारेक किसानों से बुला ले गड़ा नमक 10 किलो लेँ और नारियार की उपर की गट्टी ले आउ एक बादा किलो क्या बोलते उसको उपर जो फेक के लीच पॉपर बहुत होते हरण ले आओ सो ग्राम मात्र सो ग्राम ज्यादा की चाहिए और जो फारूला बता रहा हूं यह इस प्रें में पचास एकड़ में जाएगा और जमील में पांच एकड़ में जाएगा क्योंकि इससे छोटी मात्र हम कर नहीं सकते हैं इसलिए जो फसल घुंटी बता रहा हो इस प्रें में कितना जाएगा पचास एकड़ में जमील में पांच एकड़ में तो यह जो है दस किलो समुद्रे नमग आदा किलो नारिया की ऊपर का सुखा हुआ कोल और सौ ध्राम जो ह तीसरा है आपको जो है थाई-धाई-शोगरांग ना इरड़ा हरा हरण आउला हर पैड़ा में हरणा आता है ना नहीं आता तो पंसारी क्या से ले ले ना हरण लेको अधाया हरा है किरेड़ा तो जह दो अ करते है रूप जत्सारी को विषेच क्रिए जैना को गुगल सेर्च करके दिछा जैए आंको एँपो और कर देखा में विदा को द्शारी को ने जो देखा रूहै एँगा अपनि % inevitable यह आईवेवेड की माता है उसको खूटो, पीसो, जला लो ठीक है? और आप क्या करो कि यह वाटसब गुर्प मेंने बनाया दिनी प्रॉपर यह लोग गुर्प में वाटसब में सप्रोड करें के बनाते समय वाटसब गुर्प में आजाओ, हमने टी-सीविटी प्राग्ना दिखे लिग गुर्पर का गुर्प बनाया है उसमें आजाओ, आपको बताएगे ठीक है? बात नहीं करिये कोई के? ठीक है? अब यह अपने बीच में आदा पहुन गंटा है सिर्फ हम आपसे बात करके, अपने ही रहने वाली हैं सब और अगर ध्यान से बात सुनी तो अपने मों नाभ है और नंगेल वाई ते मों निखने हैं जोडो सुन रहे हैं और बिना लिखे सुनने में मुझा भी नहीं लें कुई तो अधा बंडा पहुन बंडा यहांचे सुनेंगे यह हैं फिर आपक्षा करें फिक है वो कुने में हरण है तो हां यह हरण ऐसा होता इसको कूटो अपीस हो जलालो इसके माइक्र खाने इसका तर तो कहनी जाते मलब पकाके भी खाएके तो भी रहता इसमें हरण को अहिए ने माता कहा रहा है यह आयरन का भंडा है हरण इसके मात्र सौग्राम प्योग करवादा हो फिर इसके अलावा हमें कॉपर मिट्टी चाहिए ऐसी कॉपर मिट्टी जिसमें 80% से उपर कॉपर हो तो बाजार के भासा में उसको कॉपर ऑक्साइड बोला जाता है और यह मात्र लेना है आपको सौग्राम ठीक है मैंने ब्राइंट डिया है कॉपर मिट्टी और आपको मेरा किसानों की संस्ता उपनाब्द भी करा देगी अगर बाजार में मिल रही क्योंकि सको रखता नहीं है कोई तो कॉपर मिट्टी जिंक मिट्टी आयरन मिट्टी मैगनिक मिट्टी तिके हैं और केल्सियम इट्टी के लिए हम लेते हैं सूहागा सूहागा आपके हम रिल जाएगा ठीके हैं तो यह जो है यह ले लो 100-100 ग्राम शलफर मिट्टी लो 200-300 मैंकर भी दितल यह लिए 200 ग्राम क्योंकि यह बुद्यत तर्ट जादा लगते हैं ठोड़े से ठीके हैं और सुहागा लेना है 200 gram, केल्सियम, मेगनेसियम और सल्फर ये तुद्यक मानपुर तत्व है 200 gram और जो त्रतियक तत्व है सुख्ष्न तत्व है 100 gram लेना है ये सब 8 तरह की लेलो और एक मठका लेलो लिगें मठका उसके ठकल से कंडे लेलो कंडे गाय भैस के ओपर के गड़े लेलो मोटे कंडे मठके का अतार का गड़ा को दो मठके में जो है नमक को पुचल के पीस लो नमक और आपका नारियल की गड़ी कुचल लो ये हर्नक पुचल लो और सारी चीजिश यह जो भी मिट्टी है यह जिक ऑक्सएड, बैंगनिसियम ऑक्सएड, कॉपर ऑक्सएड, सब कुचल लो ध्यान रखना, कॉपर सलभेड पत में इस्तान नहीं है, और हाथ में रखोगे तक घड़ जाएगी जो कल मैं ब्यूप कर रहा था, तो बोली लेना, मैं आपसाइड की बात करो, जिंक ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड, मेंगनिस ऑक्साइड, ठीके, और यह मिलते हैं नहीं मिलते हैं तो मेरी वेबसाइड के जाना, www.tsoulyf.com, आपको वहां से विंग जाएगा, बाजार की जो कीमत है, उससे कम कीमत में, 20-25 परचेट जो कीमत में दिलेगा, क्योंकि एक जिसानों की स्वंस्ता है, आप हम की है, और यह स्वंस्ता सब को FPO है, यहां जो है, राय FPO का कुनकुन सेरदारक हैं उताई, आप सेरदारक हैं, तो इसके मालिक आप हो यहींगे, यह FPO कुलब्द कराएं, ठीके, हां, तो अभी जो है यह आपको उपलब्द कराएं, इस वेबसाइट पर जाके, हमने वेबसाइट के जगा मोबाइल एप भी बना लिया, सोल, एजुकेशन, सोल, किसान, सोल, दुकान सब बन गए, आप इससे जाके लोग, ठीक है, किसानों को भी हाइटेक होना पड़ेगा, क्योंकि हाइटेक के लोग ग्योपती ही नहीं होंगे, हमको भी होना पड़ेगा, और मोबाइल में एजुकेशन भी हमारा, मेरे सारे लेक्चर उसमें है, और भस्मासाइन बनाने की भी भी प्रक्तिकल उसके अतार है, अभी क्या है, यह सब बुला लो, मट्के में सब भरो, मट्के का धकन बंद करो, उसको आटे या मिट्टी से पैक कर दो, पुरा आटे मिट्टी से लेक लगा दो, गड़क हो तो नीचे मट्डे में उपले दालो, आपके जो है, गोबर क के कंडे उनको जला लो, फिक है, उसके पार मट्का रहा तो चारो तरफ गोबर के कुपले डालते जाओ, थोड़ा सा घास कूस रख देना कि कंडे में आग लगे, थोड़ा सा, ठीक है, ऊपर तक मट्के के उपर तक कंडा ही कर देना, और जो है, वह तो जल रहा है चलने द जब थोड़ा लगे, हाग पकड़ लिया, तो हरा चारा से डख देना, ताकि दीरे दीरे चले, राग बर में अंदर का सारा मटेरियल पक जाएगा, जो जींक में मैजरी चपा पर हराण और नारियन की वैट्टी और नमक के बॉंड टूड जाएगी, खाने लाइक कैसे हम यहूँ चापल को खाने राइक बनाते हैं कि नहीं बनाते, पका के बनाते हैं ना, सीरे खा के पचा लेते हैं, पका देना, तो वैसे हमने हमारे धीवाड़ों को खाने के लिए मटके में पकाया, एक मटके का जो निकलेगा, उसमें रहेगा, लगबग 12-13 किलो मटेरियल र मातर, daughter-19 किलों से फणा है, 200 लिटर पारी में डालो, कितने लिटर पारी में डालो, 200 लिटर, और उसमें 2 लिटर ज्यावरा सैन्द, और 6 लिटर सड्रस दालो, बता हुगा ज्यावरा सैन्द, सड्रस दालों, तो ये, नियोटरिशन चलागया। जैवरासायन में क्या गया सभी तरह के अलकुहल ऐसे पत्व चले गए जैवरासायन की बनाना बता रहो यह भी बड़ा सावल है और सड्रास दालोगे उसके छेरास है खटा पीटा नमक बटुतिन कसा है पौदे का और जीवाणों का संपूर फूर नूट्रिशन भी रस भी जीएवरास दालर आरा सब्सक्तिर न्मक अगर जाएगा और जानल का है राट तो एक सात्त यह सारा कर लोगी यह बंजाएगा अणुजल क्या बंजाएगा पच्चास पेसा पर लिटर का खर्चा है इसका, कितना लोगों ने अनुजल डाला, हाँ तुखाओ तरा, क्या रिजल्ट है बताओ भीया, जैसी स्प्रे आता है क्या होता है, हारे कच हो जाते हैं क्यों जाते हैं, बताओ अनुजल का, यह अभी इसके अंदर, हाँ बताओ, जैसी स्प्राइब इसमें डालके फीरा में चला दे होता है, हाँ पोदे में केले में तो जमीर पे डालना, पर छोटा पोदा जब आपका, यह दो महीने से केमीकर डाल डालके हैरान थे, केला पुरा खतम था, आप तो खाड़ के बेख देते, केवल उनना ने और जाजन, आणुडल डालके डेड़ में केले अक्षे हो गए, मैं आपके ग्रुप में इनका फोटो बेज़ूगा, डेड़ में बाद पत्ते हाएं का चल, और उसके बाद दो ऐसा चल पड़ा कि कुछ कुछ होए, ठीक है, तो अणुचल, लागत पच्छास पैसे, न्यूट्रिशन यही न्यूट्रिशन बाजार में कम से कम दो हजार रुपए का होगा 200 लिटा, 100 लिटर से कम नहीं कि लेगा देगी, अगर बाजार में कंपनी वाले इसको बेचे लिए, क्योंकि चांच करा लेगे, बोलेगे, यह एचेंख है, मैं करी जपापर, रहाएगान है, सब कुछ बनाने के साइटो केहिं, मेरे यूटूब में जाओ, देखो तो सही, बहुत सलावता से बनता है, आमीनो एसेट, तो वापस में आता हूँ, केवल यह करो, अनुचल का बहतरीर खार्वुला, इसको डाली, अब मैं बताता हूँ, जैवरसायर, ठीके, जैवरसायर में क्या है, जैवरसायर में, संत्यानवे परसेट ग्लुकोस है, यह जो है, आप मेरा कैलेंडर, यह कैलेंडर ले लें, इस बताएगा, आपको सला देगा, और इसके लिए मैंने उनको गुरुदक्षना यह लिए, हमने इन किसानों को सिखाने को कोई पैसे निले, इन से बस यह बोला है, तुम अगरिन किसानों, जो जिसका फोन आएगा, उससे बात करनी पड़ेगी, और सिकायत फोन उसका नियान चाहिए, आई तो 50,000 रुपए ले देगा, इनको बोला है, कि यह मेरी जो है, गुरुदक्षना होगा है, तो फिर, सब के नाम नमबर है, यह सब छोटे के साथ, यह सब बड़े-बड़े के साथ है, और सब टाइम दी रहे है आपको, बिल्कुल यह सारे किसानों से बात कर जिससे बड़ी सुईदा क्या है, और एक यह मेरे पीडियाप में उपलब्द है, लगबख 35 फार्मुले पीडियाप में उपलब्द है, ठीक है, और जिनको बुख चाहिए तो 50 रुपए लगेगा, कि भी कलरड़ कॉपी इतनी है, इसकी प्रेंटिंग कर्च है, 70 लेटर कैंगा नगोर मेरे पता है, खल मतलब गुढ़ब फल और पानी, ऐक तीन दस का रिष्यों है, कितनी चीजु से बिंगेशं कि इन पशकिके बन्ता है? कितने चीजँ से? 3 से जोंकर बोले गुढ़ब फल पानी, एक तीन दस बोलो, एक तीन दस बने को आवाज नि Engineers इया टाइड बंद करके रख दो 90 दिन में उसमें बहुत अच्छी फुस्गु आईगी एक तम मीठी फुस्गु ठीके हैं हाँ मनुस्री पी ले उसका भी बाग बाग हो जाता है मैं बताओं का क्या क्या आपको पीदी के लिए आप भी पी सकते खेट में डालें 50 लीटर जह गरूरके शंजी उसर्माजी की यह उनों ने वहां के में की वेक्याचिकों को लागे इखाया था है क्या हुआ बताओं दी वो पूरा कर रहे हैं है आप भी डेलिंग आपके हां यहां भी आएगा सरसोगे पत्ते इतनी लंबे थे सब्सके पत्ते हांखी के काम इतनी लंब केले की उचा 20 पुट तक जाती है कि पुट तक हाँ 10 पुट का पत्ता होता है तो आपको क्या करना है यह जैवरस है इसकें अदर संत्याबेजीवन से हैं और आज का मिक्या जिन जो है दो जीवनों को नहीं जानता वह हैं पहला इस प्रकर्दी का जीव है अंडज यह हर्ट इस उसको जीवन देता है इसको अंग्रेजी में तो आज की विग्या में कुछ नाम ही नहीं दिया वाइरस कहता है आज का विग्या पर यह वाइरस नहीं है यह उससे आके कि हमारे सरी में रोज 14 लाग को सिकाए जीवीत हो कि अन्डज नाम के जीव गए जैसे अंड़े के अंदर जीव अपने प्रकट कोटा है बूंगी के एंड़े से बाहर से जीवाता है कि अंडरेस नाम नीकलता है यह जैसी मुर्गी वेसा चूज़ा. तो प्रकर्ती में जीवनकित वत्पती हुथी? वाहाड से नी होती। आपके सरीक रोज चौता लाग जीवन जीव अंदा से पुर्पन न होते हैं चौता लाग रोज वो कहला के अंदाज हमारे पुर्वा जो ने उस जीवाणु का नाम दी अंदाज जो टिस्यूस को चन्म देता है तो हमारी खेती का सबसे बड़ा जीवाणु है अंदाज जिसको आज का विध्यान जानता ही नहीं है अपने जैवरसायम में संत्यांदे परसेंट अंदाज है समझ रहे हो हमने इसमें कोई जीवाणु डाला क्या है लेकिन बेल का आप बनाओंगे तो कोटास का जीवाणु भी मिलेगा मतला मेंगरीज का जीवाणु कैल्सियम का जीवाणु भी मिलेगा बेल का बिल मरसायम का आप आप जो है आप जो है नारियर का जो धाड़ा है जिसमें केला लटका रहा का फेट देते हो उसको छोटे-छोटे पीस काटो, पचास किलो, तेर सो लिटर पानी में डालो, सोला किलो बुड़ दालो, वो अवजवा है केले के धड़े का भी जैवरासयाइट बन जाएगा। सरल है कि नी बनाना, कोई कठी नहीं, पुड़ लेना है आपको, सोला किलो, तो इस तरह के जैवरासयाइट बना लो, और हर पंदरा दिन में, केले में पच्चेस से तीस लिटर डालना है, अमावस आया, इस पच्चेस लिटर काली इंसान डालो, पुर्णिमा आया, इस पच् पुले में द्वीदर, दूसरा जीवाण है, जिसको भी आतनिक बिग्या की जानता, इस द्वीदच जीवाणों, जो देखो, दो पत्ते आते हैं पहले किसी भी पौदे में, फिर चार आते हैं, फिर आठ, फिर शोला, फिर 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 चौसट, दो का चार करने का काम ज जान जीवाणों, जीवाणों है, अब है कि यह खानाओ, यानि जीक, campus, जीक को जीक सर्कुलाइज, करने वालेας, आरट को वेरस अलमिलाईज, बेक्टेरिया चाहिए, ये बेक्टेरिया भी हमने कहां से अइसल्ए में काम जशलोरेट तो की फतार्न है, उसके बाहर का इन बेक्टेरिया को आइसोलेट करना कोई कटिन नहीं है 2010 में मेरी संस्ता प्राक्रती किये थी सोबत संस्ता ने 45 लाग का कुंचर खरीदा था एक ही कंपनी का 45 लाग का तो उस कंपनी का नाम नहीं बता हुआ है एक ही कंपनी से खरीग लिया 2010 में तो हमने फिर सोचा मेरे साथ 100 किसान मुड़े 70-70 रस्तियर सी एकड़ वाली से फिर आपने सोचा यार इतने का तो लेब भी बना सकते हैं तो अकले साल हमने लेब भी बना लिया लेब टेक्स ही हम रखग उसके मैंने सीखने की करें में वालगाट में सप्पपचास कोड़ राहें 550 तो पचास पचास फूर फूर ओपज == तो वो सरेई के पेड़ में नए पते माईको राइचा की कान आता है, वहां माईको राइचा आता है, माईको राइचा की कालोनी, जैसे हमारे फखुन की कालोनी करती है, उसको आपको बोलते हो मस्रूम, वुकुर मुत्ता बोलते हो करी बोलते हो, वो फंगस की कालोनी है, फं अधिवासी बंदोष कितने रूपए में उससे कम नहीं भीता है। मुंबई जाते तक तो बहुत स्वाधिश्ट होता है। बहुत लियूटरिसान होता है। और इसलिए हमारे का अधिवासी बंदोष को साल में 2-4 बार खाए तो उनके सरी में प्रोटीन भी कभी नहीं रहते हैं। बिना दूद्र पिये। प्रोटीन मिल जाते हैं पड़पुरा खाने से। मस्रूम का इतना फैदा है उसका। उससे हमने आइसुलेट किया। क्या नाम है उस जीओ का। माईपोराइचा। जोर्चे बोलो। जोर्चे बोलीए। इसको मैं खेती का हनुमान कहता हूँ। क्यों कहता हूँ। ये जड़ बढ़ाता है। रूड बढ़ाता है। कंसे निकालता है। जमीन के नीचे तिये जो है 15 फूट, 20 फूट, 30 फूट नीचे जाके मूह में पानी भर के जड़ में छोड़ता है। उस कोटने हिंडो मैं को राईजा। और इसका एक छोटा बढ़ाय है। वह उस पानी को पत्ते तक ले जाता है, 50 फूट उपर। तो 50 फूट नीचे से पानी लाके जड़ में छोड़ना और उसका छोड़ना वाई लिए एक तो माई को राई जाए इस पानी को कहा ले जाता है पत्ते में जहां खाना बनाता है तो जहां खाना बनता है वहां तक पानी पहुचाने का काम माई को राई जा करता है सच में हनुमान है कि नहीं हां कि नहीं इतना ह इतना नहीं पाउथा बीमार हो गया तो बीमारी से लड़ने में भी उसकी मदद करता है सचने खेंती का अनुमान है क्या नाम है उस जिवानों का ये माइकोराइचा आपको डालना पड़ेगा क्यूँ आपने चुताई करकरके और फंगिसाइट डाल डाल के उसको मौत के गाड उता रहा है कितना फंकी सप्ञ डाल दिया मत्व प्रदेश में इस चिले में बताएंगे कितने का फंकी सप्राइट है क्रशिमी भाग बताएगा क्ये कटिशनी की घिषायइस्ट ती कुछ थi 20-20 करोण का जयर दलता है तीस मेराट कितन और साल करता है उसमें जो है ना 5.000 क्रोड का तो फंगी साइड होगा जिसको आप लोग 222 कारबंडा जी में इनको जिब कहते हो ये फंगी साइड डालने से सबसे पहले बेमोत मरा खेती का हनुमान माईको रही जब खेत में रहे आपने घंगा ना लिया और ये जो है एक ग्राम में एक ग् बोड़ कालोनी होना चाहिए, दो से तीम करो, इतना होना चाहिए, ठंगा सही, इसलिए इससे भीजोपचार करिये एक खेत पे, आपको अजबर्दस रिजल्ट मिलेगा, कि कोई है यहाँ जो माइको राइजा से भीजोपचार किया हो, किसी भी कंपनी का, यह लुश्य किया ह होगी कि निकी हो, हाँ, किलिम दुबा के लगा रहे हो, ठीक है, तो माइको राइजा से दुबा के बिल्कुल लगाए, पर जहर में पहरे मठ दुबाना, ठंगी साइड में दुबा के लगाओं, माइको राइजा चिप्के गई नहीं, तो यह जो है पूरी प्रक्रिया है, अब यह जो जीवाणु खेत में हमने डालना है, जीवाणु जल और माइको राइजा, जीवाणु जल कैसे बनाते हैं, उस तक में भी है, यूटूब में है, वहां से जाके देख लो, यह तो केले का पेकिजा प्रक्रिस छूर जाएगा, यह भी सराल प्रक्रिया है, जाके अलएगा जाएगक, जाके जाना हूँ हो जाता है, यह तो इसको साधरान ऐसे भी आईसोलेट कर सकते, इसमें टेखनिकल काम है, तिक है, अभी तो आप ले ही लो राइपी सो लेओ, पचास ग्राम एक एक अगड़के लिए परियाबत हो जाता है, हमने इतना कम होता है, बो सब्सक्राइब बहुत ही कम हो जाता है अब आगे बढ़ता हूं अभी हमको यह जीवानों डालना है जीवानों की हो गया अनूं की हो गया अब मैं आता हूं और जा आप सबके खेशन का सड़ा गोण डाला है क्या है टो छूब्सक्राइब टीवानों की उल्राइब पाइब में फंगस कैसे रहता वाइनों की से रहता है वाइन ग्रब दीमक और जो उसको खाने चिपकली साम पिच्छू के गड़े आते कच्चा गोबर याने खराब जीवान मों का ठिकाना ठीक है तो खराब जीवान मों में खेत में नहीं डालना है इसके लिए आपको क्या करना है उसको गोबर को फैलाओ पानी डालो ठंडा करो डिकपोस करलो और गोबर को भूरई मत बना उसको फैला के सुखालो और जीवान उजल डालके डिकपोस करके फिंट में डालो अन्य था गोवर्दं सजी उखात बनाओ, इस किताब में लिए गोवर्दं सजी उखात कैसे बनाना, लोपर में कैसे बुड मिलाना, पिर गौमुत्र मिलाना, ठीके चावल मिलाना, उसम है, यूटुम में भी है, ये किसान भी जानते हैं इसे शीखो, आज ही पुरी खेदीन परहीं कुछ है नहीं हो सकता, यह जो है हमारे सरज जी के यहां, मिट्टी निगेटिव थी, निगेटिव याने उस मिट्टी के हाथ में रखोगे ताकत घड जाएगी, एक नाजवन आओ और एक मिट्टी लेके आओ, में प्रयोग करता हूँ, यह जो मिट्टी लेके आओ, और एक कॉटन का कपड़ा दो यहां, ठीक है, क्योंकि यह सिंथेटिक कपड़ा है, इस पे ऐसी एनर्जी कम हो जाती है, हाँ, एक कॉटन का कपड़ा भी दीजे, हाँ, कर सकते हैं, अरे, वो मट आदो हुई हाँ, वो भी हाँ, मैं उसको उठादो, हाँ, ठीक है, यह एक कॉटन का है, जो एक कट आदे लागए, पिसान भाई का, बहुत बड़े, आज आज़ा, विट्टी लाए हूँ, नहीं दूखे नहीं लेए, अभी आप बैट जाओ, आपके मिट्टी जो हाँ, इसी मिट्टी वाले किसान लाएं, उनके मिट्टी तो ऐसी ताकत वार है, नहीं किसान लेके आओ, आज़ा, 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 आज़ा बई ये नाम को दिदर आओ जूत्ते मुझे उतार के हो से कि जूत्ते मुझे उतार तो सही हो क्योंकि मुझे भी सिंधेटिक है ना देखऊ एनर्जी अकर मिट्टी की एनर्जी आधा इन्निगेटिव है तो यह सुरुवात की टेक्नलोजी है सबसे पहले मिट्टी पॉजेटिव करो हमारे जो है कारिकम के संचाला की मौदों पर यह प्रयोगां करते हैं सबसे पहले उर्जा चेट करनी है इता हुआ हर घ new फीडि and we are 속 इत्राइब करसे प्रप्ठरु कि युप कि तर रॉए कalay अर बेकरता है इत्री विल मौभणी है है कि अधाया है OFFICER कि अब चलेगा भद्राक्ष नी चाहिए हो क्या भद्राक्ष पहने रुद्राक्ष के नाम पे इधर आओ मेरे ताकत को रोको और मैं इनके हाग को दबाया दबाया आपने देखा मैंने पूरी ताकत लगाई अब इनको मिट्टी दिखाओ लोगों को ऐसा दिखाओ यह यह प्लग कोईंट है प्लग कोईंट समस्ते हो ना कर बताया था जिसमें बिजिली लगावने तुरां जाएगी तो प्लग से और चुलिए एनर जी तुरंच जाती है कि थोड़ी दिर पर जाती है। दुरंच जाती है ना तो अब इनों ने जो ही लगाई है मुझे ने पता है मिट्टी जो है ताकतवर है कि ताकत लखाने वाली है प्लक से लगाओ, क्या लगाओ इसे, हाथ सीदे रखो, और मैं इनके हाथ को दबाने की गोसिस कर रहा हूँ, और आसाली से हाथ दब क्या, लगाओ तक जबाओ, आसाली से दबराए की निटाए, अब वो अच्छे बिट्टी ले आओ, जो किसाने, टीसी बिटी उड़ जन द अब ये बिट्टी निपाओ, अच्छे बिट्टी निफाओ, नि बिट्टी नि लग रहे हूँ, तेखो, देखो प्ल monopol में लगना ची, यहां से, प्लक में अगर नि लगे न, सहील प्लक ने पसा, विजली जाईगी जाईगी यांदी क्या, नहीं, ये प्लной पक्वैट पे पाइब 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 अब यह सब करने के लिए जादा समय कि अपने पास अब यह लेको यह मिंटी इनोंने वह मिंटी पकड़ा और इनकी ताकत हो गए खता हो इस चाहिए अब करता हैं लोग वर अब यह रुटी पकड़े रासाइटी खेती की मिटी पकड़े ताकत गड़ गई प्राकरती खेती की फिर्टी लाये हैं उनमें भी आव जरा आएब आप कि अपि रुट्टो जाओ पाई ताकत तुना आपने आपकी है मुठी बंद करो लगाओ यह जो हर्स सवर प्रती सुद्ट लगाओ ताकर असालीस यह रोखे है कि दी रोखे है अब रोखे है असालीस को जिल्दग हो रही है ने इस दिखाओ मुठी पाड़़ए यह मुठी जो आइनोंनके पाणा लिया उपन करो यह भःवान और यह ताकत लगारैं अपर इनकी वेशी ताकत जो पहले थी नहीं लग रही है ये मिट्टी पकड़ दो जी, मुझे निए पता है मिट्टी कैसी है पानी का कल मैंने करा निया था, पानी का में कराता हूँ अब ये नोने दूसरे खेंकी मिट्टी पकड़ी है, लगाओ ताकत लगाओ, और ये मिट्टी भी इनकी ताकत को खटा रही है अब वो मिट्टी पकड़ लो, जो प्राकरती खेंदी कर रहे है, प्राकरती खेंदी का और कोई किसान आया है ये आ, इनकी मिट्टी पकड़ जो यो रहें दो, इनकी मिट्टी की मिचाच हो जाएगी यह चन्डा भाई कीने अपने खेन से लाया है यह लेकर खेनवाला यह मिट्टी पकड़ू लाओ किदर लाओ मिट्टी के रहला प्लक पर रखो यहानी रखना यह है प्लक पॉइंट याने जाने का धियान रखना कि यह मिट्टी इनोंने पकड़ा और मेरे यह मैं के हाथ को दबाना शुरू करता हूं पुरीता कद लगा में जोल लगाते हुए और दबाओ करो गरो जराथ वह मिट्टी पकड़ा तो यह कहीं मिट्टी का भी थोड़ी सी बिफन बचा रहता है तो वो क्या है? एनरजी का काम, क्योंकि एक ग्राम विक्टी में पुर्थी बन करूँ, लगाओ मेरे तकत को रूकूँ, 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 अभी फरक पड़ रहे हैं, अभी पूरी तकत आप उत्री जो तकत है न, पुरा जो कड़क है, वो लगा नी रहे ह या तो ठाकर आए हुआ, ठके नहीं हो, इसको भी दरा रहे हो, इसको भी आपकूँ, पुरी तकत लगाओ, लगाओ, पुरी तकत लगाओ, यह देखू, मेरे तकत को रोक रहे हो आपा, अराम से, तो जो प्राकरती खेती की मिट्टी, इनकी ताकत नहीं घटा रहे है, और पासाई नहीं खेती की मिट्टी, तो कंसेट्ट यह समझे, जहां दुर्गंद डला है, वहां दुर्गंद मिट्टी यह पोर-पोर में जाएगा की नहीं जाएगा, आप भी कर सकते हो नहीं तूनों, कल कराई लिए थे होंगो तो, तो यह जो है, यह बताओ, यह यह प्रेयोग आपको सिखाने के लिए कराया, ताकत घट रही है, इसका मतलब मिट्टी निगेटिव है, ऐसी मिट्टी में फसल की ताकत बड़ेगी की घटेगी, छोटी समझे की बड़ी समझे, निगेटिव मिट्टी मतलब इगेटिव एनरजी चल रही है, और नकारात् यह बताओ, दुरगंद की उर्जा वहां होगी, दुरगंद की उर्जा अच्छी है की बुरे है, अच्छी उर्जा है की बुरी उर्जा है, तो यह बुरी उर्जा है, तो यह बुरी उर्जा है, बुरे जीव पैदा होंगे, फंगस पैदा होगा, वायरस पैदा होगा, र पुजा और नकाल आत्मक फंगस दोनों खेड में खतम हो जाएंगे तेवले धागुले से उसका नाम है उर्जा जल क्या नाम है उर्जा जल की शौम करी अगनी ओत्र भसम चाहिए और हिटकरी अगनी तिन आप इनिहां थीजुरत यह बताईए भाया यह जो नकारात्मपूर्जा है समस्य बड़ी है की छोटी है बड़ी है की छोटी है बड़ी समस्या है यह जब तक खेती में खतम नियोगा आप इसराइल का भी खाट डाल दो आपके खेत में अउसा दूपक से जादा नहीं मिट्टी पॉजेटिव कर लो रासाइनी खेती से सवागु नम जाएगा प्राकरती खेती गा एक फार्मुले में इतना दल है क्यों इतनी में आपको फसल दिखा रहा हुआ चीकें? अब यो फसल थुड़ा चला देना जरा ठीक? फसल को बिना अवाज की चला रहा हुआ एक किसान आया नहीं उसकी मक्की की फसल मैं चला रहा हूँ और वह भी जो है यह किसान है इन्होंने कियेवल सजी उजल और सड्रस डाल के और खेती की है चलो ठीक है तो और जहां यह हूँ यह जो है बंसी के मदे को कितना जबर्दस पड़ा है तो यह चलता रहेगा मैं आपको प्रयोग दिखात रहूंगा अगली उत्रपात्र यह मिट्टी को पॉजिटिव करने के दो तरीके हमारे पास एक है टेंपरेरी और एक है पर्मनेंट यह पर्मनेंट तरीका है तो इसके आना पड़ेगा इस तरेकी की खोज हुई है इसके मूल अधिस्था था मूल भग्यानि भगवान पर शुराम थे गौतम बुद्ध के प्रभाव से भारत ने जब कई या के बंद हुए तो यह भी बंद हो गया था अगनी होतरा उननिस सो सट्ट इसका पुनर्व जीवन हुआ और इस पर मेरे जो गुरुजी है डॉक्टर रामास्रा मिस्रा जेनेटिक्स और प्रांट ब्रीडिंग के चीप साइंटेस्ट कानपुर वहां एक साल रही कि उनसे घिल्दी सी कि मैंने प्लांट ब्रीडिंग और चाहिए तो यह एसा पात्र आपको अपने वेबसाइट से लेना है बजार से लेना है तूंकि बजार में कर्मकाट वाला बात्र उसका नात ठीक नहीं है असा नात यहिए होना चीज़्द सववापांच गुना वाच और सवचावदा गुना सवचाब यही नाम यहांने ऐसी गाय जिसकी माँ की माँ भी एयाग्ना हुई हो जो आटी प्रकार जो होता है कि कोई प्रकार की जरसी गाय उसके वंस में ना हो ऐसी अई शुत्र देसी चाहिए और उस गाय गायों 17% ठारा चारा खाती हो ऐसा गाय का गंड़ जाहिए साथ सुत्रा कि इस तोड़ना ही तें यह आयताकार उट रहा है है ऐसे तोड़ना है क्यों हमको ऐसा अगनियोतर करना है जिसमें पंच महाभूत रहे मतलब भूनी गधन वायू तो इसको धीक से जमाना पड़ेगा यह जमाने के लिए आपको ऐसा आयताकार तोड़ना है कि इसको प्रापर जमाना है ठीक है अब इसको जमाएंगे कैसे देखो सबसे पहले क्या करना नीचे एक जो है नीचे एक चौकूर जो है इसको पुख़ब़ जाए है नीचे एक चौकूर जो है यह देखो आपने चौकूर कंड़ा रख दिया इसके बाजू में दो कंड़े रखना partner के दो कंड़े इसके बाजू मैं दो ऐसे आड़े खनडे है ये देखो ये दो वाईने आडे रखी ने दिख़ा है पंच महाबूत युगता अगनी होतर होना चाहिए इसलिए ऐसे ही जमाना है और देशी गाय का गंड़े ही जाहिए उसके रगा करना दो हैसे आडे जमाते है फिर ऐसे जो है पड़े बड़े वालoten फिर ऐसे इसको जमाना कि यह देखो हमने जमाना शुरू कर दिया इसके प्रापर हवा जानी चाहिए ऐसे जमाना कि यह जमाते चाहिए हए तुकि अगनी मैं उतर भस्म करना है थीख सुरयदैसर्याज्ट के लिए अपने एक बनाया है सोल हार्मर है ऑसको लिखेंगे उसको क्लिक करेंगे आपके खेथ की लॉगिं करेंगे तो खेथ का सुरयदैस दिखने लगे उसके दस मिनट पहले इसको कंड़े, वो जलाना. कैसे जलाना? घी, घी से जलालो. कपूर से जलालो. ठीक है? कैसे भी जलालो और ऐसा धग दो. जलने दो. दो मिनट जब बचे ही. तब फिनाट उंटा हुआ चावल. इसको पकड़ो? बिनाट उंटा हुआ चावल ले ना ही और प्रयास करो यह जईमीध प्राक्रति खितिए का चावल। प्राक्रति खितिका और फिर इसमें झो है। कि यह चावल में क्या करना है cubकि भी ऐसा आक्षमानी सांत पात्र के सांद। यह एसा निकालना है इसमें जपड़ना और चोपड़ करके देखते रहना है time को, कितना टाइम हो रहा है जब 30 सेकंड बचे इसका 30 सेकंड बचे इसका 30 सेकंड सूर्यास्थ का तब क्या करना इसको यह उपर धकन लगा है उसको चमीटा है वहाँ चलो चमीटा नहीं चमीटा पकड़की इसको बाजू में कर देना यहां लाल अलाओ 400 डिग्री टेंपरेचर कितना डिग्री जोर से बोलो कितना डिग्री वाना चीए तो इसको अटाओ प्राइब अंदर लाल अलाओ मिलेगा इसको ऐसे पकड़ लेना और घड़ी देखते रहना यू देखते रहना घड़ी सुर्यास्थ के लिए जैसे 00000000 होगा वैसा ही दो मत्रों के साथ मेरे साथ अंदर दोराना अगने स्वाहा अगने इदम नमं अगने इदम नमं प्रजापते स्वाहा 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 अगने इदम नमं प्रजापते इदम नमं प्रजापते इ इतने रंग निकल रहे हैं यह हमारे चंदन भाइगे आफ सात रंग इस धर्दी में इस और मंडल में सात रंग के उन्धों ही के इंदर से निकलते एक तो सूर्य या दूसरा अगनी उत्तव तीसरा कोई नहीं जहां साथ रंग रंग चिकत सकती साथ रंग यहांने सारे 108 तत् आतली संथ आपका टेंपरेचर ठीक अगनी ततक्रीन कर एक प्रपलीन आक्साइट वर्सा करवाईगी त Uh गही अग्वालति प्रजण है के से वर्सा होती है जीन पर में चीवन को श्रीयत और अंतने आस्ता है oxygen ये पूरी प्रकर्थी को प्राण वायू देगी इसका जो भस्म है इसके अंदर 52% oxygen आया है कितना परसेंट इसलिए जो है ये अगनी हो तो भस्म का पानी पीलो आप बतांगो उर्जाजल आपका जो है बेट का दर्द गया इसका acidity मिन्टों में गया दस बारा मिनट बाद लगेगा बड़ा अच्छा लगेगा अच्छे से नीद जाएगा जितना ही आप एसेड़ेटी से परहसान उर्जा जल पीलो वावन परसेंट oxygen के साथ इसमें 42 मिनरूस हैं और ऑक्सडाइज है जींक ऑक्साइड, तेल्सियम ऑक्साइड, बैगनेशि इसमें है, तो ये भस्म बड़ा थांता है, इस भस्म को आज का विक्यार कहता है, एक्टिवेटेड चार्कॉल, क्या कहता है, और एक्टिवेटेड चार्कॉल के कई लाव है, गुगल में सर्च करो, एक्टिवेटेड चार्कॉल, अब ये भस्म को आपको उर्जा जल बना तो उर्जय जल आपको बनाना सिखा रहा हूँ, अभी मैं एक ग्लास में सिखा रहा हूँ, आप इसको 200 लिटर ड्रम में करोगे, कैसे करोगे समझ लो, जो साथ दिन अगनिय होत्र करोगे, कितने दिन, दिन सुबा अगनिय होत्र करोगे, सूरी की किरणे इसके अंदर आएग जहाद नियुत्र हूँ अवा बिजली निगर सकती, जहाद नियोतर हूँ, इस साल में यहों की फशल निगरी आड़ोस की सारी फशल भूझ गई, मैं नदी, ओसर दशन निगरी हूँ, यूटूब में डाला हे में तीसरा है वहां पर किसी तरह का ऐसा जो है नगारात्मकूर्ज्या खत्म होजाएगों ह्यायास ही रफ़ मिट्टी की नगारात्मकूर्ज्या खत्म करना है तो सा tapping कडियों सूबाल साम कडियों नो चंत्रमां की किलाणूं को ले गयाता है शुकिनि कैनि सूरी के प्रकास को सूरी की जय को इसलिकते सबसुरे प्रक। तो यह फार्मुला अभी क्या है आपको यह जो है आपको क्या करना है कि और साम का करोगे जो है जो है जो चंद्रमा की सीतलता उसको पकड़ के लागे स्थापित करता है अभी अमेरिका के विद्यानिक ने सर्च किया कि जहां पर जो है अगर नियों तो फस्त डाल गया जिस नहीं वहां पर अगर जीवाणों कल्चर डाला जाए तो फांच हाजार गुना व्रती देखी गई है एक दो गुना नी दस गुना बीस गुना नी पांच हजार इसलिए अपने उर्जा जन जिसने भी डाला और जीवाणों जल डाला वो किसान मेरा नाच रहा है तो अभी आपको क्या करना साथ दिन अगनी उत्र करना उसका भस में खटा कर लो 100 ग्राम फिटकरी लेलो बनाओ और जो है ड्रम में डाल दो ठीक है 200 लेटर में जब तक फिटकरी घुलेगी नभी छोटी-छोटी दाना रहा तो 18 गंटे में बढ़ा रहा तो तीस गंटे में गुल ज इसको ड्रिप से चलाओ या बहते हुए पादी में दीजिए जो मिती लिए पॉजटी हो जाएगी ताकत से भर जाएगी तो अभी में जो है आपको पूर्जा जल बनाके दिखा रहा हूं दीजिए पानी दीजिए फिटकरी दीजिए यह है अधिनी उत्र भस में भरके लि दालते हैं इसका पानी हो जाता है क्या एक्टीवेटेड हो गया यह पानी बोल गोल देगा और क्या निजिए अधिनी भी मांदुञ्ट क्या श्रेवें बोल्ला कितने लोगों के यह धिनी आधे मांदूञ्टूर्णी वांद। मेरे साथ को पूली है। बस अब ये फिटकरी को जो है ये निकाल करके अलग कर देना इस पानी को कौन पीएगा बताओ पहले हाथ उठाए आपको बुलाए जाएगा ये बहुत मेनत कर रहे लिया पूरे मेवस्ता को इस्तावित करने के लिए तो ये जो है इंको उर्जा जलाब देगे आब इस पानी को मैं रग देता हूं आपको अगने उत्र भस्मी की ताका देख दी ना गटर का पानी उठा पानी काला पानी काला पानी उसमें आदा चंब चगनी होतर बस्मर्पिटकरी डाल के भुमा के रग देना राद भर रग देना सुभा पानी इतना क्लीन दिखेगा उबर सारा कचला नीचे बैठ जाएगा तनी में और उपर का जैसे असा विंटल बाटर जैसे तो सहर के ढले को भी साफ करना आएं तो उर्जा जल करना पूरेगा आपके में जितना फंगस है वो खतम करना है तो छोटे जल डालेएं आपके में फाब्लामने डाइबिट को ऊचरी पीजे सुभा एक लास दो बाद में गोजैं के बाद एकलास रात में सोते चमें प्लास्स हुज वेदी की भी संता पृतिसत बीमार्या, फंगस, वायरा, सिकाटों का, हमारे किसानों किसी ने सिकाटों का आया गया, आपने नहीं जोटी सीविटी प्राक्रति के दी, जमीन में डाल दो, इस्प्रे कर दो, आता ही नहीं है बीमारी, तो हर समस्याओं का हल, उर्जा जल, बोल आपने दूर के चक्कर में उसमें सीमन लगाया है, खतम हो गया उसका नसर, जो साग उमें फिर रही है, उनको ले आओ, प्राम करो, माफी मन दो, और उसको सत्तर प्रतिसात हरा चारो गओ, उसको कंडा, उसके गोबर का कंडा बनाओ, उसका मोत्र का उप्योग करो, एक मोत करो देखो जरा, क्या रिजल्ट है, तो ऐसी सड़क में फिरने वाली गाये, एक्च्वल में अपनी प्राकरतिक खेथी से इस्थान पालेगी, क्यों, गाये का जो है घर, वो आपका घर है, बोसाला नहीं है, बोसाला तो उनका प्रत्थास्रम है, जहां उनको परियात ना मिलता ना खाना मिलता, वो साला में गाये स्वस्त रहती ही क्या, स्वस्त आपके घर में रहेगी, तो सबसे पहले गाये, देशी गाये को अपने घर में लाओ, अच्छा हरा चारा जो स्वस्त हो जाएगी, प्रतितिन उससे जो है, उसकी स्थूती करो, क्योंकि स्थूती कर करने से हर चीव इस प्रकरती का हर अधिन प्रसंद होता है अभी मैं इंगलास इस्टील के पानी को ले आओ मैं इस कुति करके आपको दिखाऊंगा ऐसे पानी के क्रिस्टल बहुत अच्छे हो जाते हैं फ्रेयों कि अभी तरह उगा इस्टील की बिवस्ता करना ठीक है तो अ यह जो है यह आप जो आए अभी हम जो है आपका घड़ी उतार गया है वह आप घड़ी पैने थे जबी उतरवा नहीं पाया था इसका जो आए थे से कभी लास्ट आइगी होती होती है उसके लिए आप एंटोर्ट चिप लगाईए मोबाइल का प्रयोग मैं करा दूँगा प्रभाव जो है अभी दिखाता हूं यहां है अभी आम इंकी उर्जा चेक करते हैं पुटी बंद करो और इनकी उर्जा इतनी है मैंने फूरा ताकत लगा रहा हूं और मेरे ताकत को बिल्कुल यह रोक रहे हैं पर जो है लगवग फ़द्रावी सेकंड में की ताकत को पंद्राव यह पांस सेकंड रोग पार है वास सेकंड उससे जादा भी रोग पार है अब यह उर्जा जर्पीजिए है अब हर समस्याओं का हल तो भी कप्च दैस बन रहा है उसके लिए तो रामगार है कि अब बात कि थोड़े से अब जाएंगे उससे कुछ परकिंबतर पास तिके अभी जो है अभी आम इनकी एनर्जी चेक दरते हूं कि एनर्जी तो क्या होती है तुरंद आती है यह मैंने दवाना शुरू किया और दोनों हाथ से दबा रहां दोनों हासे यह तो ताधर बढ़ी पताओ तातर बढ़ी है पहले से अब अप्राण दादर जी का बस्वन वह वाइस्वाइशाएं था थोड़ा सा थोड़ा सा थीक है कब पीना है आपको सुभा दोपर पे बोजल्लिबाद राद के तंदरा दिलो फिर देखना की जिनकी घुटने की समस्या तो इस तरह से उर्जय चला आपको बनाना है घेत में डालना है कोई भी समस्य आ गया तो पचास परसें यहने सौ लिटर उर्जय जल सौ लिटर पानी ठीक है और उसमें कुछ भी ऐसे अपने मिला दो जैसे हमने बनाया है यह जो है ना आज जो पत्तियों से बनाते दस पर करनी हैं यह कंग नी करेंगी क्यों है यह पत्तियों का जो है चेहर होता है उसमें थीन सबी फियार है और हमारे कंगीम कीर मिप्य मेंदे ने लेते हैं पचा साथ, तो इमने बनाए बता दू है कैसे बनाए बता दू है एक मोटर हमने लिया उसकी के अधा से कौक बढब लाई hai तो आपका जो करंज है। करंज डालियें। उसमें 10 लीटर, 100 g फिटकरी डालिये, और उसके अंदर डालियें। आपका। जो है, आपने करंज का तेल कितना लिया है। तस लिटर लिया ओना। तो उसमें 20 L गौमूत्र डालियें। और उसको घुमाईएं गटेकर। आपका फेंटकरी गौमुत्र एक सार मिक्स वजाएगा और पानी का सरफेस पूप जाएगा पानी का बन रहा हो किसका तेल का क्यों तेल आप पानी में डालोगे भुलेगा क्या वो खुलन स्कील हो जाएगा इसको हमने बोला क्रणि यसका नाम रख दिया त्रिशओं क्या नाम रख दिया नीम का मिक्स करके विफल्य नाम रख दिया आ enquanto blasкихें और पैंने हैंड तो आशिकर करके आप जो है बना ये बनाईये वोई भी मोटर ऐसे चलाना है कि वो उसके अंदर रहे मिक्स हो जाए मोटर का जैसे हम दही घुमाते ना बस वो जो रखोगे वो मिक्स रहेगा वो अच्छे से उसको मथनी मथना है उसका सर्वें पूट जाएगा फिटकरी के काई क्योंकि फिटकरी क्या नाम करता है किसका वारन करता है यहां बहुत पावर्फुल करना है तब उसमें लौंग तेल मिलाना है क्योंकि लॉंग का देल क्या करता है। और तेजी से खतम करता है लॉंग क्योंकि लॉंग का यूटल जाता ही उसमें वो काम करता है प्राख्राति खेती में बीमारी आती नहीं है आती नहीं है तो यह भूमी तत्व हो गया अब गगन तत्व है वायू तत्व है अगरी तत्व है और नीर तत्व है तो इस तरह से अभी हमको पंच महाभूतों को सुद्ध करना सजीव करना सक्तिशाली करना है अब है संस्कारित करना मैं 15-20 में आपको बता रहा हूं कि उसको कैसे मिट्टी को भीना जुताईगी खेती में लेके जाना किसमें लिखे जाना छे मईना जो खेती को हमने भराद खेती का पहला प्राद है जुताई पहला प्राद सारे जीवाण ऊपर नीचे हो जाते हैं तो दूसरा प्राद है उसमें चेहर डालना खंगी साइब साँआ फंगर्वस मर गयह उसमें खेटी का हनुमान माहि बृदा आए जो हनुमान है हुई हो पहले मरता है फिर बैक्टेरिया स WIN उर्य जो है फिर यह हम खेटी 2019 डालतेँ अप्र रोपाई रिफास तो कीयो मनते हैं हमारे प्राकरती खेती में वो फिल फोलगी बिल आती है क्या मोलते उसको के लिटी परेडि बृट बिटकर हर ब 190 करे प्रागण करने की जोर्राती आगरा LD बी अब हुच्छी में आए अ य adviser लगाय क्या जू Pan वह उससमें को by दयए शूंत्म बना आback तापको क्या करना है कि अधिक है यह हमारे जो है लोके इस पाठक जी है यह भी जो है पूरी प्राक्रति खेटी कर रहा है हमारे लिए जोपडी बना रहे हैं इंके अंदर प्रसंद नहूं कि इनको प्रदेश सहीमजग बना दिया है एक खेट में चपन भुगवाटी सबना यह आपको सब्सक्राइब अपना रहे हैं यह आपको सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब कितने लोगों कितने लोगों की समस्या है फार्मूला चाहिए इसका यह किताब है इस किताब में फार्मूला दिया है इस फार्मूले का नाम है सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब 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 जून और जुलाई में इसकी मादा निकलती है, ये देखो ये मादा, ठीक है ना, बारा पंदरा जून से निकलती है, दो चार दिन तो खेट में घूंती है, फिर इसके अंड़ा देने का समय आता है, तो ये देखती सुरक्षित जगा, इस मटके में दुरगन दाती है, अच् हमारे खेटी को बहुत नुकसान करता है, उसका दोस आप दीमक को देते हो, इसने गुजरात का उंखली बरबाद करना है, साथ साल से, महरास्त का गर्ना बरबाद कर दिया, आपके केले के जड़ों को पुतरता है, आपको बता ही नहीं रहता है, आप दीमक को दोस देते हो भाइब और हमारे पास फार्मूला है में यह उपले हुआ यह आपके आपके केले के पौधे के बीच में यह नारियल गढ़ाना है दो जो है ऐसे गडाना है, दो किलो के बीच में, एको ऐसा और एको एक ऐसा रहेगा, एको लीचेटर, वहाँ कर ऐसे लगा दे रहे हैं उतने दूरी पे, एक जिले के पास ही है, एक जिले के पास ही है, इसके अंदर जो है, एरोबिक पेटेरिया घर बना लेकिये, कौन से? पी, एसी, की, एसी, प suitable, zink, मेचनी, सलफर का जिवान है, और इसके अंदर जो है जो ऐसा है, इसके अंदर जो ऐसा है, इसके अंदर जो एसा है, इसके अंदर ऐने नमीख जीवानों अपना घर बना लेकिये है, उसमें माइपो रएज़एगे है, टिक्ए है, हां, तो ऐस जीवानों का घर हो गया, दूसरा ये पानी को सोख की रखेगा, सोखेगा की नहीं सोखेगा पानी को? और जब पानी भी रहेंगा तब यह पानी रिलीज करेगा, इसको कितने गड़ाना एक फूट नीचे, याने एक फूट का घड़ा फोल पे रख देना, 6 इंचों के 6 इंच में मिटनी पार देना, तो यह पानी धीरे धीरे छोड़ेगा, तो पानी जड़को मिलेगा की नी मिल वाफसा के रूप में मिलेगा किस रूप में मिलेगा वाफसा तो हमारे खेट में पादी कमी मतलब कम होगी जहां जो है हमें हर 15 दिन में शिचाइट देना है वहां महीने में दुआ दूसरा यह जीवानों को इस्थापित करेंगी इस तरह यह कारबन देगी सबसे तु मतलब करन भाष्प और टोलाइन जो केलिकी साथ ऊल्सरा पूद में यह जए आखितेगे खेलों अब मैं आपको बतार भूब युक्चा हमारी खेट में कार्बन पॉइंट थी है तो कार्बन थी करना पीयस थी करना इसी थी करना और जीवानों बढ़ाना कीटानों माल मान जीवानों बढ़ाना ठीक है और कम से कम जो है 25 से 40 तन केला निकलना ये वेवस्था के लिए मैं आपको केला उत पदल सिखा रहां ठीक है सबसे पहले क्या करना यहां जाना अपने खेय डम round धाने जिन्दग vara को गरने एक चलाना है क्यों चलाना है क्योंकि आपने टाइक्टर चला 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 के 9 इंचे भंड़ी पंडुबिधी बना दी है आइसी कड़क मिट्टी के लीचे के बैक्टेरिया स्वास की नी ले पा रहा है, बनाए की नीचे है की नी ले, तो उस तहा को तोड़ना है, तो जो है सब स्वाइनर चलाओ खेत में सबसे पहले, पांच-पांच फुर्टी ऐसी, सब स्वाइनर जहनते हो, इतना लंबा है जो आपल जैसा एक जो है वो होता है, नागर, एक ही उसमें होता है, एक ही फार होता है, टेक्टर के पीछे, उसको चलाओए तो जो है, धाई तीन फिट का चीरा लगाईगी, तो ऐसे तीस-पैटीस लाइनर चलाना है, पांच-पांच फुर्ट में, क्या बंदे इसको, सब स् यह चला लेना, पहले मिट्टी सुमास ले, ठीक है, दूसरा काम है प्लाओ करो, प्लाओ करने के बाद जो है, हल्की जुताई करके संतल कर लेना, और संतल करने के बाद एक टन लाल मिट्टी, एक टन सफेज मिट्टी, एक टन पी ले मिट्टी, ठीक है, पैसा नहीं क्योंक तो आपकी खेट के किनारे जहां धाल आए वाँ पांच भूट गहराई तर कि जेसी भी से मेंडिक ख़वा के नाली बना के उस मेठ्ली को कहां पाट दोगे कब करोगे पूरी जोताई और रोटावेटर के बाद पिखवा गणाराउ अब उसमे क्या करना तिल फो देना- एक से देलगव क्यों, बड़े बड़े आता डेले है तो बंदेले फिदे में झोट ह Japanese region नीचे की वी ऊपर की चल पे जब शिचाई दे तो उसी समें ड्रिप से चला देना, फिर क्या करना? फिर उसके बाद शिचाई दो गए तो आपका तिल होगेगा कि नहीं होगेगा? तिल उगेगा कि ने उगेगा उगेगा तो आर दस दिल बाद जब मिट्टी सूख जाएगी तब फिर से चाहिए करना और तब आपको कम से कम 500 लीटर जीवानों जन यह जीवानों जन प्रक्तिकल है मेरी यूटुब चेनल को उसमें देखो टाइम लगेगा पताने में ठीके गोवर्दन सजीव खाथ यह भी बनाना मैंने दिखा है बसरा लगों भी देखने है तो 10-12 किलो बशाज जीव खाथ यह हमारे जैस्वाल ची बड़े लेवर पर बना रहे हैं 40 गाय होंके पादेशी तो वो जो है डाल दो आट-दस किलो यह डाल दो आट-दस किलो गोवर् इसके अंतर खफून को खाने वाले खफून है और यह बात रूपए खर्च करके आप 200 लेटर बना लोगे इतना तो खर्च कर देना 600 रूपिया यह आपके भंगास को खतम करेगा क्योंकि फंगासी खेती का सब्च अभी मैं केला देखने का तो उसकी जड़ इतनी बड़ी इतनी बड़ी इससे जद बड़ी थी केले की जड़ निकाल के देखे तो वो तो केले की जड़ मोटी वाली थी क्राउं जड़ खाने वाली जड़ तो इतनी बड़ी बड़ी और विजाई जी आपका कितनी बड़ी जड़ आती है और उसमें जो है मदर रूट इतनी बड़ अभी केला देखने गया क्राउन जड़ इतना बड़ा कुल और मदर कुट इतना सा है इतना अंतर होता है यह लंबा जड़ जाना जी पाच-पाइट कुट आपके केलेगी तब हवा चलेगी वो केला निकी देगा अभी जड़ा ही हवा चली केला सब गिर जाता है ठीक है तो जड़ बढ़ाना है तो यह जड़ बढ़ानी के लिए सब करना है तो आपको क्या है की बूर्जा जड़ दालना उसके बाद जीमानों जड़ जयावरसायर अब जयावरसायर भी डालना पहली सिचाई में कम सो लिटर कितना डालोगे सो लिटर क्योंकि मिट्टी को मख़न जड़ बनाना है उनको ठीक है और सड्रा जामलाख हम से 20 लीटर जो है 20 लीटर चाच और 200 ग्राम आमले का पाउंडर मिला के 4-6 गंटे रखना और डाल देना क्या हो गया हो सड्रस क्या हो गया सड्रस यह भी डाल देना यह सब जीमानों जैसे डालोगे एक तुम से साथ द बीज दिन बाद फिर करना तो फिर जो है 500 लीटर जीवारुजल और 100 लीटर जैवरस हैं 20 लीटर सड्रा डाल देना 100-200 लीटर ख़फून बक्षब और कीट बक्षब गोल डाल देना सब मिट्टी में सारे जीमानों घर बना लेंगे 45 दिन बाद जो है आपके तिल को किसको संदेचा मत डाला है 200 बार तब मुझे अकल आई कि संदेचा से मिट्टी में कार्बन नहीं बढ़ता है केवल वो थोड़ा कार्बन रहता है तो ग्रोथ दिखती उसके वास के रासिलाइस होगी मैंने दो तीन तीन बार गड़ा के मिट्टी की जांच के अब 5 से कम ही आता तील गड़ाओ जब रॉक्षायरवेग पड़ा मैंने और तील का समझन तब कहां ही समझ भाएं तील का कार्बन ही सस्टेनेबल कार्बन है हमारे पुर्वज 10 साल में पर तील इसलिए गड़ा देते तो तील ही करना और फिर उसको फिर तील गोना क्या गोना तील गोना और समझ फिर रॉटावेटर निगड़ पलाव निगड़ा चलाना और पंड़ाना आ पेलल को पलाव चलाना जब क्य मतल ?ं रॉटावेटां अम कहर प Liberty in May अनग नवी रॉटावेटर न्य स्टेने ल के दो मित्खार के बंप्सकी ने का पलावतने वाले में पलाव चलाना है कि कित्य फसल के ओपर पलटना थिर्टिक हे गिननों लिधर के पाई निस्ते पचाश दिन पाद कितने बार करना है। चार बार. 45 दिन बार फिर इस जो आइक टिल को पलाव करना। फिर दवा देना। 15 दिन बार फिर आपको क्या करना है। फिर चलाना है गोटा बेंटर। जैसे मिंटि थोड़ी सूख जाए। ध्यान रखना, थोड़ी सूखे। और प्लाव में चलाना, हल बक्खर से कबटो जाता अच्छा है, क्योंकि टैक्टर उसके बाद नीचलाना, हल बक्खर चला देना, या हलकवाला टैक्टर चलाना, बहुत हलकवाला जो हाथ से डखेल के करते हैं, केवल मिट्टी को आपको क्या करना है, थोड़ी जोटाई करन दो यह और नाली बनानी है, नाली भी केसे बनाना? ऐसे बनाना कि आप को साड़े तीर फुट की नाली और डेढ़ भुट का बैड़ और डेढ़ फुट की ऐसे नाली बनाना. की किर 입니다 अद्य दिया बना लेंआ नाली बनादाना है तो जो है छोटा ठेक्डर से लादराइना और उसको नाली में zmLIE में पट्री आपके किसमें डाल दोगें तैक में डूगें यौद दोगे चीश新聞 संब्थ मत उपर लचकिंग को लुचकित होगे तो मुल चीन ठाहर देना उस मिट्टी को थंडा दखना पानी चलाते रहना थृष्षत चाहे कुछ भी मक्का लगा दो क्या लगाना है आपको यह तो साल बर मक्का लगता है मक्का लगा दो छे महिने तक उस मिट्टी को गरम नी होने देना, क्या नी होने देना, नहीं तो जो कारबन जमीन में डाले हो हवा में उड़ते कारबन डेक्स एक बन देना सजीव जल एक फार पूले आपना कुबर को मुद्र पूर चाज का को डालते रहना ठीकें, फसल लेते से में, सजीव जल और उर्जा जल अनुजल जीव आनुजल डालते रहना, मक्का भी आपका निकलेगा सांदार ठीकें, 30, 35, 40, 40, प्रतियकल मक्का निकलेगा मेरे अपनी इस टेकनिक में 6 मक्के निकले एक पूदे से, कितने मक्के? 6 मक्के निकले आपने वो मक्का का वीडियो देखा होगा, देखा की निकले देखा? जलगा होगा कि साने हमारा संजय माजन, कितना जबरतस्त मक्का था उसका? यह चोड़े-चोड़े मक्के थी, क्योंकि उसके 1.1% कारवन हो गया, ठीके? तो आपका अब यह एक बार बेड़ी स्थापि कर दो, अब आपको केवल क्या करना है, कुछ भी फसल लेना है, मक्का मन लो तोड़ने लाएक आगया, दुबारा मक्के का पीछ लगा दोस्ते, जब तक मक्का आपका पकेगा, तब तक मक्का इतना हो जाएगा, फिर काट लोगा, अभी आप तीन फसल लेते हैं मक्के की, इस टेकनिक में चार फसल लो साब, बिलकुल लेना ची लेते हैं, मक्का हमारा मुक्य पूड है, यह हूँ नहीं है, हमारा मुक्य पूड चावल है, मक्का है, जव है, जई है, जवार है, बाजरा है, कोदो है, कुटकी है, आप फसल पर फसल, उस पेड में आप जिंदगी म हाँ, अभी मक्का लगा, फिर क्या करना आपको थोड़ी ज़्यादा चाहिए। अभी जो है हमारे किसान को 300 किंडल करेला निकला किसमें लगा दिए, मक्का उमर खड़ा है नीचे की पत्ती छड़ाया उसने और पहले लगा दिया, पत्ती जढा दिया, मल्चिम हो गया, किसके पत्तों से मल्चिम हो गया, मग्य के पत्तों से मल्चिम हो गया, अब मल्चिम हो गया, कचरा हो गया, अपनी प्राकरती खेती में निन्यांद्य प्रतिसत कचरा उगता ही निये, ना रहे दी गास, उगता ही कि मेरे किसान अक्का राम उसके खेप में को धूनना पड़ा मेरे साथ जो है जोएट डिरेक्टर गहे थे अपने जोदपुर के किसी बामनिया जी ओभी हैरान बोले गुरुजियां तिकनी रह गई खर्पदवार नी चने मिनी सरसो मिनी अरंडी मिनी खर्पदवार ही नी था मक्का तोड़े तब तक उसका करेला इतना आ गया है करेले के पौदे किस पे चड़ गए मक्की की डंडी में अब करेले के पौदे को उनने बज़न सहिने की छंता देने के लिए इधर उन्होंने कैची करके दो ऐसे लटखकारे उदर दो ऐसे लखड़ी काल दी और बीच म में से थार बन दिया इसे का बंदिया और तार को मक्कों से क्या करते है लपेड दिया तो अब BENEK इस पर ऐसे चड़ने के काम है और पार मुंपके आगेए को इंदिया आ जिससाए रहे गा G hai शिजदन इतना तोडो इतना तोडो किस रासाईके खेती में, किस खेती में 30 तरiot क्रेला भताये कुझे कुछे आया है किसी ही, उस करेले का जमरदस्वात, अब उसके बात करेले की करेला चब पूरा पकने लब जाएं तो आप क्या करो करेले के पौदे को नीचे से कट कर दो. और जहां करेला का पोदा है वही थोड़ा उस करेले की जड़ थोड़ा उंखाड़ो और वही रगदो बरबटी का पोदा. बरबटी को क्या बुलते हैं? लोबिया बरबटी ती भी लब़ी जो फलती है, दो ती में पहनी किया थी, वो लगा देगा, करेले के बेल के उपर ही बरबटी का बेल चड़ जाएगा, वो भी कोम फलेगा, बरबटी का बेल होगे फिर से मक्का लगागा, क्या जर्वत्पढ़िगे बताओ जोताही की कही जर्वत महसूस कर रहे हो क्या, कही महसूस कर रहे हो, ककचरी की समस्य है, पराबर खेत में गंद चिकितसा करना हुअचय पूर् ॹ॥॥॥' हर अमावस्या पुर्णिमा को मेरा रखा है प्राक्रति खेती की विदी, हर अमावस्या को 200 लिटर उर्जा जल और 200 लिटर अनुजल डालना, बस और इसी का 20% का स्प्रे कर देना, ज्यादा उपज लेना है तो बस, कुछ नहीं, उर्जा जल, अनुजल, जीवानुजल से खे अगले 5 साल कार्बन देगा, अगले 20 साल ये आपके खेत में जीवान को कुछ रख्षित रखेगा, अगले 5 साल तक ये आपके खेत को, अगले 5 साल तक ये आपके खेत में पाणी की पूपी का सादर बनेगा, ठीक है, तो ये एक बार खरीद लेगा, प्राक्रतिक खेती, किसमें कराना है किसमें गडाना है वो जो बेड बनाएं तो इक बार देना यह भूबी उचार और उस चार से देवडा नहीं आया और सब्ची में रासाइली कि भीर दंस देवडा नहीं आया और ऐसे सक्सिस विसान है एग बाल जो है निकलो आप घर से जाओ विजय जी के यहां जाओ उनकी यहां सरजी के यहां हमारी जो तरभूज लगा है चंदन जाण जी के यहां जाओ और अच्छा देखना है तो मेरी संस्था का 300 एकड़ का ट्रेनिंग सेंटर आप बना रहे है जैपूर में 300 एकड़ है 300 और ऐसी जमीन में आप पड़ोस में देखना पड़ोस में इतनी इतनी सरसों क्यों रही है वो दिरे तिरे पड़ोसी भी अभी तेरी ट्रेनिंग में थी दो साल का पहली बाल का ट्रेनिंग की अब वो भी शुदू कर रहे हैं उस गाओ तैसे बं जाएंगे लागता उस नीगू का स्वाध भी अद्वत है तो जरूर जाओ देखो समझो मेरा एटुकेशन एक है सोल एटुकेशन और सोल किसान डाउनलोड कर लो मेरा जो यूटूब चैनल है तारचन पेर जी की पाट साला वो डाउनलोड करो और सब्सक्राइब भी कर ल कि चलिए बहुत बहुत दन्यवाद जो है टी सी पीटी प्राक्रतिक खेती करने आले कितने किसान आत उठाई है थोड़ा खड़े हो जाओ जड़ा आप इने जगा स्वीट से एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ, आट, नौ, दरस, क्यारा, माला, तीरा, चुद्धा, प और यह आपको पताई किसी वीडियो में जो है, चलाता हूँ, अपना नाम पता दुद्धा, मैं चन्दें चार, पुले, टेशिर, मनावार, जिग्लाधार, मध्यप्रदेश, किसी मीटी साथ से अड़ो कर रहा हूँ, और इस बात खरभुजय में भी कर राता, तो हुचा-ज़ चलाने से हमाना खरभुजय की ग्रोथ बहुत अच्छी हुए, फिर इंडर ग्राप में केला भी है, वीडियो की गूरुजी के पास है, और अगया साथ हमने पूरान आसा हमान लेकला था, और इस बार पिस्ताली स्टन के हर्वेस्टिंग हो गई है, और इंडर ग्राप में और साथ बास आँच पी तीप लगाये था, वीडियो संक्या मतला अगया साथ हमने आधी कर दी थी, और फिर भी खेत में पेर रखने के जागे, मतलब जागे, वो नी थी गुरुजी भी खेत में गए तो पेर नहीं रख पाये गुरुजी, इतना खतना खर्भू जाथा और पिस्ताली स्टन हमने हर्वेस्टिंग कर जागे, और दस स्टन माल हमारा खराब हो गया मुर्शाम के कारे, गुरुजी, हाँ, और केला भी पसादे केल कीई, इंडर क्र अधर्ण के लिए हमने सब्स मेन सटरह सम भनाया ता और उस्थार बनाया था, इंए पता दुट्यूजी, हाँ जोरा रोठ है न्यों पता दूदा है, उस्थार खसट्रण के लिस्तिते की माना बनता है? मैं दीन चाहता से मिट्टी इस्प्रे भी कर रहा हूं किया तो मैं कोई केमिकल इस्प्रे नहीं करता हूँ मैं मात्यप्रदेश से हूँ मनावर देशे से आपकी रिदना दीदी देशे प्रस्टे हुआ अपर मेरा चोंती बार केला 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 मत्तब बाला भनी तक मैं ने रखा ए अधरा भनी आई थी केला है साथ से हाट आती हूँ केला तो 1984 से कर रहा है पर भी बीज में छोट दीया था फिर अभी मेरे दो मत्तम कोईट के पहले साह से चालो करा अधरा से अभी तक तो एक साल होगे चिम्टी खाच भी नहीं बताया है, क्यों फसल गुट्टी चलाता हूं, उर्जय जन चलाता हूं, जीवाणों और अडुजय चलाता हूं अभी चलाता हूं, और फसल गुट्टी का घर्च में माझने एक एकड का 4500 रुपए आता है, खर्च भचल गुट्टी बनाया हूं, उस तो यादा उसका खर्च भी नहीं, नहीं बंदू, खत्पत्वार होना भड़ होगया, जीदी, कत्रा मालचिं कर रहे किये मैंने पूरे तो वी यादा हूं, आले किया उस है, जनल हूं बहुट था विट्टी बंद करती है, और अग्रेश जुटाइनी, निदाइनी, और कोई दवाईनी, बहार लगा है, जुटाइनी, निदाइनी, गुडाइनी, दवाईनी, ये चारों काम इंगे बंद हो चुके हैं, और बह पाच्वे साल का इंगा कीना भी देखी आई है, बहुत बहुत दल्लेवादा, तो ऐसे जो है, आपका निम्बर बता हो, खरबुच कितना निकलता हो, पिस्ताजिश कर निकला है, ये ये विदिया है टारेकर, अलो, 9584368778, 9584368778, और इनका पुरा खरबुच देखिये, कहीं कोई बिमारी है क्या, कोई प्लांट ऐसा, जो डेमेज हुआ हो, और फर्स्त साल है, खरबुच को इतना तो है, पहला साल फुरो हुआ है, और सेकेंड क्राप भी खरबुच की आएगी, तरबुच में भी एक तोडाई का पुस्री तोडाई आता है, जब कि ऐसा होता नहीं कि और प्रात्रा दिखेंदी में संप्रो है, दो तोडाई, मतलब अभी तोड़ दी और जो है, तीसनी बाद फिर तोड़ेंगी, ठीक है, ऐसा कोई और खेंदी नहीं होता, हाँ, वीडियो भी है, एक बड़ में दिखात कि अब क्येगे, बेरा एक घॉले क्या सब्सक्राइगा में दोड़ खेंदी होता है, उपर की फन्यों में 28 या, तो यह उपर की फैर यातताफाईश कैले हैं, उसके रोभषिवाजी कॉल खेंदी, फैर वासिड़ें figris. करते हो नहीं संद्रिखर्ण के रहा है? मैं गेला सहो गेत रहा हूं मुझा ऐख राश मपीज चालू कर्या था मैंने ढरते ढरते और फिर दुझनाद कोओविट में आ प्राक्रथिक हा गया कोविट ने आता रहा भी प्राक्रथिक पहने आता प्राइज ने बढ़ता हुआ था अगली बार नुसर जो खर्चा पिया था वो कोविट में आज एक पाइजय ने खड़े हुए फिर दुसरे तरद्य रध्या पर इदर आगा है प्राकरतिक के दिक तो इसको चार साथ तेहीं कर दिक है आपको पुर्णा आपको तुष करें ना वह था तालिया भाईया वीजय चौदरी जी के लिए आचली प्रमाय सक्कि आच्छा वीजय चौदरी जी के लिए जोडान आलिया थेके और हमारे गज़त बाइन के सार्थमीदी के पूरां देर रहें गेंगे तिक तो रहेंगे तो देर सक्किलिए फार दुटरी जोधार ईकालिय विटालिया थेकि लिए यहां अधे निवीजय भाई देर ज़िए धव्यब्रा अधि धुटरी थेकि युवा के शान मलीय गेश्वरजी यहां पर आढ़ेंगे जीसे पाइठ मेया संन्दरी पाइठ फेंगे जीवार्जी पूर्चे के जिड़ा देख्ष ने जिले के महामंत्री गफार बाई से आगरें कि वह आएं अक्षा जैस्वाल जी यापके बुरानपुर के किसाथ आरे वाग क्या बात है मित्र का सम्माह जोरदार तालिया जोरदार लगाता हो जोरदार अश्रो भाई पाठल जी दापोरस के इस समीति के मारे अंद्रक्ष में आएंगे और तुर्ण दौर्दी में आएंगे और भागते बिश्वागत करके सब को भोजर के लिए आम अधर करेंगे आगे आप भी होश्त है हम सब तो मैमान है सुनेल जी को सुनेल सहरे जी इस सुनेल सहरे जी को अधर कर देवाले हमारे जनपात्री कर शी समीति के अदर वे इमारे भी जाएंगे करा नाना बाउ जीया नाना बाउ जीया खेगे देक्टी मे जड़ां किया अदमादोक पछल्डी झे जड़ाग। और रिडिये सहाब से भी करवा दीजे गनेक माराज मुर्सल से आईए वेकर मारे भी चाहिए गनेक माराज लोगा इस पाठाग जी को भाई नभीर पुंदार जी हमारे बीच का भाई मुझे रखता ले दिया होगे इसके मुझे मिले नहीं के वे अपने के अपने के अपने घर में प्राकेति अच्छी करते हैं बढ़े पेस्के इसके प्राइब करते हैं काथ से जी से मेरा प्रोथ है कि वे आएंगे और आपका नाम बनाए ना अपने के साथ हैं अब पेडि जी कोद्री कहां के अब और यह विनोथ भाई सागें अगर एंट वे भी आ जाएं मली राम जी है और सांदा जी अभी चाना उत्पादम किया है इश्वर भाई एक मिनट एक घंचा दीजे मुझे एक घंचा दीजे अब अब नेता नहीं है ना फोटो को जाने की मैटल्स नहीं है और रगी भाई से मेरा आइन नहीं है आप ताराथ मेरे जी जी का आप शौबर करेंगे इश्वर भाई आप अब इतरा आए और हमारे डीडिये देवके जी आप तक जेवके जी का और संदीप जी का स्वागा जाने हों कि पूरी टीम का स्वागत नहीं आप मैं ठेक शता है देखे जेदा आए मेरे पास आए और उदर भाहर नाइन बना के खाने के प्रेक्टी पास जाना आए जो लाइन बना के कट लें चलते जाएगे हो आगे अथे लिए आप अब आई आई ना आई ना आई दर आएं इसे कि आदर आए ये उसके मतले। ज़्तार ज़ंड ज़्तार ज़्तार बैली मुंजब बैए थाक्षरिण के लिए, और खेटी के लिए निद्रीष्टे के लिए और आप अप से होगा। और अब देखते हैं कही ससी जपीनों तो बताओ थोड़ी बहुत हो दिले अब आप को बार बार आना पुड़ेगा यहां नाखी एक थोड़ी सी दो मुझे नॉलेज यहां बता रहे हूँ हमारे यहां पर गेहु आया है उस्ट्रेलिया से सारे चाराजार साल पर हो भारत का नहीं है और हमारे यहां पर मक्का आया है अमेरिका से करीक हजार साल में मक्का भी भारत का नहीं है पर बाजार भारत का आया है ज्वारी भारत की है कोदो कुटकी भारत की है रागी यहां नागली भारत की है अपने कुट्टू का अटा करते हैं उता भारत में वह भारत का है और भारतीय नस्ल के जो फसले हैं वो स्टडी है, मजबूत है, आंडी, दूफान, ज़री, भारिश इससे खराग में होती है, जैसे हम मजबूत हैं भारत ये लोग, जैसे हमारे उन फसले भी हैं, दूसर अगर आई नहीं करा हुआ हो, अगर आई तो हुआ है, पर आई हुआ हमारा साई वालत का ये का बारतीय नस्ल लगा, तो उस नहीं से प्रोब्लम नहीं है, अब आप सबको बोजन के लिए मदद करती हूँ, पर पुने दिलन करोंगी, कि आम लाई में जाके बोजन नहीं के बारते जाएं, बिल्कुल, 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 बोली, बोली, बोले ही को नहीं को नहीं कर आपका, अज़ा, खल, अभी मैंने जो कहा, कि जिसको हमारे पधान मंति जी कहते है, श्री अन, कि लोगों को पहले कप्ताब लोगों को ने सिखाया तो पुढ़ने के बाद क्या करना है चुपड दो और चुपड ने बाद इसको जला को और जला करने के बाद वो जो थर्मकोल के बॉक्स के अंदर हमने इस कंडे को रख दो और उसका ढगा के चारो तरफ टेप लगा दो क्या लगा दो टेप और किसी को भी कोरियर कर दो अभी DTTC से मेरा टाई अफ हुआ है वो पिन कोड तक तीन दिन में पहुंचा देगा उनका डारेक्टर खुद मेरे से मिलने आया बोले आपका केला हम पिन कोड तक पहुंचा देंगे कितने दिन में जिसके पास केरल में और वहां सिमला में भी जाएगा वो खोलेगा उसके अंदर पका केला पर वो केला दिखेगा पेवर हरा कच्चा ही दिखेगा पर छी लेंगे तो कागज जैसा पतला छिलका दिख लेगा और स्वाद उसका अदभूत आएगा और यह केला जो है कम से कम 15-20 दिन पका रह जाता है खराब नहीं होता साथ आट दिन में वह पीला पड़ेगा दस दिन में काला आएगा 15 दिन में पूरा काला हो जाएगा पर छी लोगे तो पतला छिलका रोव इस्वाद मिलेगा तो इतना बढ़िया ध्यान नहीं कैसे पकाना है घंडा चाहिए हां घंडे चाहिए घी चुपड़ना है थर्मकोल के बास में 15 लिटर 15 दर जलने से अध्य प्रॉप्ली बीट अंदर ये अंदर दो दिन में और ठंड में चार दिन में पग जाता है जला के डालना इसका धूवा निकलना और यह तब तक जलेगा जब तक अंदर ऑक्सिजन है जैसी ऑक्सिजन का पर्षेट कम होगा ये जलना बंद हो जाएगा ठीक है विशी विज्ञान के अंदर परिवार के तरफ से मैं हर्दिक स्वाकट अपरणना में धन्यवार देता हूं चीर के जमीन को मैं उमेद बोता हूं मैं किसान हूं साहब जैन से कहां सोता हूं जैन जैन भाद भाद है